Good afternoon sir.
Good afternoon बेटा।
कैसे हो सर?
बस बढ़िया बढ़िया। प्रणब बताओ जी कैसे हो?
हम भी बढ़िया सर।
वेरी गुड आज तो फिर हम चैप्टर मोस्ट प्रोबेबली खत्म कर ही लेंगे ना, क्योंकि de Broglie, Heisenberg, quantum mechanical model, electron configuration आज हम डन कर लेते हैं सारे, ठीक है ना। हम्म, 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 हम्म।
सर आज चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा?
हाँ, नाइन्टी नाइन परसेंट हो जाएगा, एक परसेंट हम कर लेंगे परसों वाली क्लास में, क्योंकि फिर हम फ्री हो जाएंगे ना, कल शायद डाउट डे लगेगा।
Good afternoon, sir.
Good afternoon बेटा।
सर कल जितना पाउली का कराया था वो दोबारा से करा देना।
बस रिवीजन कर देते हैं। पाउली तो कराया नहीं कल मैंने, आ, इस सर एक ही बात कराई है, आप करवाया कि electron increasing value of shell के अकॉर्डिंगली, मतलब एनर्जी बढ़ती जाएगी और इलेक्ट्रॉन उसके अकॉर्डेंस में एंटर करता जाएगा।
थोड़ा सा कराया था।
दूसरा था एन प्लस एल रूल, अगर किसी का एन प्लस एल कम है तो इलेक्ट्रॉन पहले उसमें एंटर करेगा, और उसके बाद अगर एन प्लस एल का वैल्यू बराबर हो गया तो इलेक्ट्रॉन पहले उसमें एंटर करेगा जिसका एन वैल्यू कम है। ठीक है, ये दो बातें हो गई, उसी से हमारी पूरी बोहर भरी स्कीम बन गई थी ये वाली, ठीक है ना। तो one S then two S then two P then three S then three P then four S then three D then four P, वो मैंने लिख के बताया था आपको मल्टी इलेक्ट्रॉनिक के लिए। और अब हम सीखेंगे किसको, हंड्स को। हंड्स के बाद फाइनली सीखेंगे पाउलीज को। और हंड्स का मतलब क्या हुआ, इसके अंदर मुझे एक डी जनरेट वर्ड बोलना था, और डी जनरेट वर्ड जब सब तक समझ नहीं आएगा तब तक बात बनेगी नहीं। तो डी जनरेट का मतलब हुआ जिसकी एनर्जी
कांस्टेंट।
ठीक है जी। अब टाइम मुझे लगता है, हाँ घंटी बज चुकी है, तो अलार्म की आवाज आती है, हमें काम शुरू कर लेना चाहिए, ठीक है। हाँ जी, शुरू करें अपना काम फिर हम लोग।
Yes, sir.
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
Yes, sir.
लो जी, अब एक बात ध्यान से सुनना, मुझे हंड्स रूल के बारे में बात करनी है। क्या बात करनी है कि हमें इलेक्ट्रॉन एंटर कैसे करवाने हैं। तो उसने कहा जी पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, पांच बार बोलूंगा, सुनने की कोशिश करना, समझ में ना आए तो छठी बार भी बोल देंगे, फिर बार बार इसको अप्लाई करेंगे। उसने कहा जी pairing of electrons in degenerate, अब तो डीजनरेट समझ में आता है, energy same. Pairing of electrons in degenerate orbitals, orbitals of same energy, ठीक है जी, will not takes place until all orbitals are singly filled with electrons having same spin, parallel spin.
आपने पेयरिंग तब तक स्टार्ट नहीं करनी है जब तक कि सारे के सारे इलेक्ट्रॉन सेम स्पिन के साथ, सेम स्पिन के साथ सिंगल सिंगल करके सभी ऑर्बिटल्स में जो डीजनरेट है फिल ना हो जाएँ। तीसरी बार बोल रहा हूं, अगर तीन ऑर्बिटल हैं और छह इलेक्ट्रॉन भरने, छह से ऊपर तो भर भी नहीं सकते, तो फर्स्ट जैसे जाएगा उसी के पैरेलल में दूसरा जाएगा, उसी के पैरेलल में तीसरा जाएगा, and then pairing will be start. चलो चौथी बार बोल देते हैं, अकॉर्डिंग टू हुंड्स रूल। फिर मैं लिखूंगा बोर्ड पे थोड़ी देर बाद, बस एक दो मिनट और वेट करता हूं जब तक एक दो बच्चे जो लेट ज्वाइन कर रहे हैं वो आ जाएं। When electron enters in degenerate orbitals, जब इलेक्ट्रॉन डीजनरेट ऑर्बिटल्स में एंटर करता है, then maximum electrons should be unpaired with the same spin and then after pairing will be start. Clear? तो इस बात को मैं अपने वर्ड्स दे रहा हूं, मेरे साथ टिकना और बात को सीखना। लो जी, यहां एक पेज ऐड किया और यहां मैंने हुंड्स रूल लिखा। हुंड्स रूल में क्या लिखा जी? Hund's rule of maximum multiplicity. ये जो मैक्सिमम वर्ड है ना, इसमें बड़ा दम है। मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी, ठीक है जी। When electron, लिखना शुरू कर रहा हूं भी, यहां से तुम्हारे नोट्स बनने शुरू हो जाएंगे। When electron enters in, when electron enters in degenerate orbitals, ठीक है जी, degenerate orbitals, then maximum electrons should be unpaired with same spin. Then after, then after
Pairing start.
pairing will start. ठीक है जी, इसको एग्जांपल के फॉर्म में लें। पी सबशेल में बच्चे जानते हैं कि तीन ऑर्बिटल हैं, अब तो आदत पड़ गई होगी,
Yes sir.
ठीक है जी।
Yes sir.
P subshell में तीन ऑर्बिटल हैं, सबका नाम भी बच्चों को पता है, P X P Y P Z है, ठीक होगी बात। अब P X P Y P Z है, मुझे पी वन भरना है, एक electron, maximum electron P subshell में कितने आ सकते हैं? मैक्सिमम, ये रेड पेन से लिख रहा हूं, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, ये रिवाइज हो रहा है, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स इन शेल, बच्चा कहेगा two n square.
Two n square.
Maximum electrons in sub shell, ऑर्बिटल का डबल, ऑर्बिटल का double,
Two two
Two N.
Two L plus two L plus one तो ऑर्बिटल होते हैं ना, two L
Two N.
plus one.
Plus one into two,
Yes.
Two L plus one तो ऑर्बिटल होते हैं ना। पीछे पीछे चलूं क्वांटम नंबर्स में, किसी भी सबशेल में अगर मुझे इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं तो ऑर्बिटल का डबल करना पड़ेगा ना। मुझे लगता है भूल गए तुम लोग,
Yes sir.
Yes याद
Yes sir.
भूल गए, भूल गए, याद है।
याद है सर। No
Sir या
Maximum electrons in the orbital, याद
no sir, याद है।
N square.
करो। नहीं नहीं नहीं, भूल रहे हो, भूल रहे हो।
Two sir two.
Two, Maximum two, अभिनव सही बोल रहा है।
Two.
ये पुराना रिवीजन था बच्चे का, मतलब तुम पढ़ लिख नहीं रहे हो, इससे ये सब पता चल रहा है।
Two.
Maximum electron in the shell two n square, maximum electrons in subshell two two L plus one, orbital का डबल, और maximum electrons in the orbital are two with anti spin. ये रिवीजन था, ये पुराना रिवीजन है, इसमें कुछ भी मैंने नया नहीं सिखाया अभी तक। तो मैं इधर आ रहा हूं अब, मुझे P1 भरना है, P1 कहते जी एक इलेक्ट्रॉन भर दो। मैंने कहा जी मुझे P2 भरना है, 1 and 2, it is Hund's rule. मुझे P3 भरना है, कहते जी 1 2 3। किसी बच्चे ने कहा सर जरूरी है कि पहला क्लॉकवाइज ही जाएगा? मैंने कहा ना, बिल्कुल ही नहीं है, पहला एंटी क्लॉक भी जा सकता है। तो अगर पहला एंटी क्लॉकवाइज गया है तो दूसरा भी एंटी क्लॉकवाइज जाएगा विद सेम स्पिन। अगर आपने मेरी वर्डिंग सुनी तो। और करके अभी अगले दो तीन पेज और भरूंगा इसी प्रैक्टिस में। वापस सुने, when electron, okay, first number enters in degenerate orbitals, ठीक है जी, the maximum electrons, maximum electrons should be unpaired, yes, first clockwise or anti-clockwise. If first is clock, then second should be clock, third should be clock. Now if first is anti-clock, ऐसा कोई रूल नहीं है, ऐसा कोई भी रूल नहीं है कि पहला क्लॉकवाइज एंटर किया कि एंटी क्लॉकवाइज, इधर क्लॉक और एंटी क्लॉक, वो उसकी चॉइस है, वो तुम्हारी चॉइस है, क्योंकि एंड में तो सबने सेम ही हो जाना है। मैं इस अगले पेज पर आपको और प्रैक्टिस करवा रहा हूं। एक सेकंड रुकना बेटा, सिर्फ एक सेकंड रुक जाओ, एक सेकंड रुकना। हो सकता है कि मेरे इस पेज के डिस्कशन के बाद आपकी सारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाए। मैं P4 fill कर रहा हूं, बस मुझे स्पेस दो पांच मिनट का सिर्फ। First electron, second electron, third. अगर आपने मेरी दो लाइनें सुनी थी, maximum should be unpaired and then after pairing will be start. अगर किसी को ऐसे नहीं लिखना, इसके बाद जितने क्वेश्चन है एक एक करके पूछ लेना भाई। अगर पहले वाला एंटी क्लॉक तो दूसरा पक्का एंटी क्लॉक, तीसरा पक्का anti clock, you should maintain symmetry. अब अगला वाला क्लॉकवाइज जाएगा। क्या ये दोनों कॉन्फ़िगरेशन P4 के लिए ठीक है? हाँ बिल्कुल परफेक्ट है। लो जी, मुझे किसी ने कहा जी P5 बोलना है, मैंने कहा जी बोल देते हैं। हो सकता है आप में से कुछ बच्चों को आ जाए, हो सकता है सारे बच्चे ही सीख रहे हो। First, second, third, fourth, fifth, इसको थोड़ा सा क्लास में इनडिसिप्लिन हो रहा है भाई। जिसको नहीं पढ़ना वो अपना माइक बंद कर दो, क्योंकि आपको पढ़ाने की इस वे में तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, लेकिन आपके कान पकड़ के आपको पढ़ाऊं ये मेरे से नहीं हो पाएगा, वो आप ही को देखना पड़ेगा। डिसिप्लिन आपने मेंटेन रखना है, क्योंकि सिलेक्शन भी आप ही को लेना है। केमिस्ट्री तो पढ़ा सकता हूं यार, संस्कार कहां से दूं आपको मैं अब, हैं? वो तो घरेलू मामला होता है, टीचर का काम नहीं है वो। सुनो भाई, फर्स्ट आस्था सिर्फ वेट करना है पांच मिनट, उसमें दो मिनट निकले, तीन मिनट और वेट करो बस। आस्था हाथ नीचे करो, आस्था हाथ नीचे करो। One two three four five six. अगर किसी ने पहला एंटी क्लॉक, दूसरा एंटी क्लॉक, तीसरा एंटी क्लॉक, then बाकी वाले क्या हो जाएंगे? Clock clock clock.
Clockwise.
अब थोड़ा सा काम और करते हैं। आस्था ने मेरे को स्पेस दे रखा है कितना? तीन मिनट का और। उसके बाद सारे बच्चे क्वेश्चन पूछेंगे जो भी पूछना चाहते होंगे। मैं D1 configuration भरने में इंटरेस्टेड हूं। D1 कहते जी डी सबशेल में तो ऑर्बिटल ही पांच होते हैं। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है। डी सबशेल में तो ऑर्बिटल ही पांच होते हैं, इतना तो आपको पता लगने लग गया होगा। क्लियर? पहला इलेक्ट्रॉन क्लॉक और एंटी क्लॉक कोई फर्क नहीं पड़ता, बोथ are same. मुझे D2 fill करना है तो हंड्स रूल लगाएं, हंड्स रूल लगाएं।
Yes sir.
Hund's rule क्या बोलता है? अगर पहला क्लोक है तो maximum should be unpaired with same spin.
Second भी
फिर मुझे D3 भरना है, तो हो सकता है कुछ बच्चों को अब समझ में आने लग गया हो कि तीसरा इलेक्ट्रॉन भी
सेम स्पिन का होगा।
सेम स्पिन का भरेगा to maintain the symmetry.
same spin का
मैंने D4 भरा जी, टोटल पांच ऑर्बिटल है, first, second, third, fourth, is it correct?
No sir.
Wrong sir.
No sir.
No sir.
Unpaired symmetry maximum
ये गलत हो गया।
Unpairing हो
हाँ जी, ये किसका वोलेशन हो रहा है?
पहले अनपेयर्ड
Hund's rule.
Hund's rule
ज़रूर।
Rules.
Hund's rule का violation.
It is a violation of,
Hunt
यहां आपने बेचारे हंस की आत्मा को दुखी किया है, ठीक है जी।
Hand
यहां आप violation of the Hund's rule कर रहे हो, और जब आप वोलेशन ऑफ हंड्स रूल करने जा रहे हो तो पक्की बात है इस पर अब आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार होने शुरू हो जाएंगे। मैं D4 को फिर भरने जा रहा हूं जी। वन टू थ्री फोर, हाँ जी,
No sir, wrong है
गलत है सर।
Wrong.
Wrong.
Wrong है।
अगेन गलत हो गया।
Sir.
सबका स्पिन सेम होना चाहिए।
ठीक है जी, तो अब इसके बाद मुझे D4 भरना है।
तो नीचे वाले को ऊपर करना।
D4 में मतलब D subshell में पाँच ऑर्बिटल है, क्लोक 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 और
Yes sir.
Anti clock anti clock
sir सही है।
Anti Clock
Anti clock.
anti clock anti clock anti
anti clock anti clock
anti
clock.
anti.
clock.
ठीक है जी, अब मैं सीधे जंप मार के D7 की बात करूँगा। उसके बाद आपके लिए मैं स्पेस ओपन कर दूँगा, आप मेरे से जितने क्वेश्चन पूछना चाहो फुल फ्रीडम होगी, आपको पूछ सकते हो। D7 one, D seven two, three, four, five, six and seven. Now one two three four five six and seven. हाँ जी, अब आस्था क्वेश्चन सबसे पहले पूछेगी। आस्था
सर इसमें ऐसे हो सकता है कि हम पीछे से ऐड कर सकते हैं उन्हें, अ, जैसे हम आगे से ऐड कर रहे हैं।
पीछे कैसे? नहीं नहीं नहीं, फिर उससे क्या फर्क पड़ेगा, वो तो हमें अजीब लगेगा ना। थोड़ा सिमेट्री फॉलो कर रहे हैं। जैसे मैं वैक्सीन लगवाने गया तो उन्होंने ना पीछे से स्टार्ट कर दिया, जबकि मैं तो आठ बजे पहुँच गया था, दस बजे वाले को पहले लगा दी उसने, गुस्सा ना आएगा
Okay sir.
है? <laughs> Ishmeet
Good afternoon sir.
good Afternoon बेटा,
Sorry sir, मेरी आज मीटिंग ज्वाइन नहीं हो रही थी, जब अभी जस्ट ज्वाइन हुआ है, थोड़ा पीछे वाला बता दो।
मैं बता दूँगा तुम्हें, टेंशन ना लो। एक बार मैं रनिंग हूँ, नहीं फिर तुम आ, काम नहीं बनेगा ना, मैं बताता हूँ, चलो आ जाओ, क्योंकि अभी कोई ज्यादा टाइम निकला नहीं है, ग्यारह मिनट है तो तीन मिनट में तुम समझ जाओगी। और सारे बच्चे वापिस आ जाओ भी मेरे साथ। ये पहला पेज है, मैं हंड्स रूल सिखा रहा हूँ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी का। इसमें बताया जा रहा है कि जब आप इलेक्ट्रॉन भरते हो, जब आप इलेक्ट्रॉन फिल करते हो, इश्मीत सुन लो और बाकी बच्चे रिवीजन कर लें। When electron enters in degenerate, और जितने बच्चे क्लास में बैठे हैं सबको पता है डीजनरेट का मतलब क्या होता है, बराबर एनर्जी। ठीक है जी, तो जब भी आप डीजनरेट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन को फिल करते हो तो maximum electron should be unpaired one one one. अगर पी है तो, जैसे इश्मीत को बताना है पी वन है तो ईदर क्लोक और एंटी क्लोक दोनों में से करेक्ट कौन है, बोथ are correct. P two है तो इश्मीत आपने इस इलेक्ट्रॉन क्लाउड को ऐसे नहीं भरना, according to Hund's rule maximum symmetry लाने के लिए, मैक्सिमम सिमेट्री लाने के लिए अगर पहला क्लॉकवाइज है तो दूसरा भी क्लॉकवाइज, पहला एंटी क्लॉकवाइज है तो दूसरा भी anti clockwise, but should be maximum unpaired, unpaired, तभी तो वर्ड डाला है मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी। बच्चे इसके पीछे रीजन पूछ सकते हैं, तो मेरे पास एक ही वर्ड आएगा, मैक्सिमम सिमेट्री मेंटेन रखना, मैक्सिमम सिमेट्री मेंटेन रखना। ठीक है जी, मैं ना मीटिंग लोग कर रहा हूं भाई, अब ना बच्चे एक बज के तेरह तेरह मिनट तक एंट्री कर रहे हैं, मेरे से वो टॉलरेट नहीं होता एक्चुअल में।
P3 की बात कर रहा हूं बच्चे, ध्यान से सुन लो। जब एक बज, एक बजे का टाइम दिया इंस्टीट्यूट ने आपको, you should enter one o'clock, ठीक है, तो दस मिनट तक चलो चल जाता है, जो कि होना नहीं चाहिए वैसे। क्लियर? P3 तो इश्मित वन टू थ्री, पहला क्लोक, दूसरा क्लोक, तीसरा क्लोक। लेकिन अगर आप चाहो इश्मित तो आप anti clock anti clock anti clock लिखोगे तो आपके पेपर में क्वेश्चन में आंसर को गलत नहीं बोलेगा कोई, बोलेगा ठीक है, if the first enters clockwise then all should be clockwise with maximum, maximum unpaired, unpaired, unpaired. अब उसी का मैंने एक और सैंपल लिया, क्लियर, मैंने D1 करवाया तो वन वन क्लोक और anti clock both are correct, hundred percent correct. D2 one one clock clock anti clock anti clock both are correct, hundred percent correct. और यही तो रूल है। क्या रूल है? When electron enters in those orbitals which have the same energy, then maximum electron should be unpaired with the same spin. मैंने ये तो नहीं कहा क्लोक एंटी क्लोक, तुम्हारी मर्जी है। अगर क्लोक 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 लिख दिया, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन बन गया, P3 के दो कॉन्फ़िगरेशन दे दिए, ये दोनों आपसे पूछे कौन सा सही है तो आप बोलोगे दोनों सही है। Clear? Then after pairing will starts. Clear? तो उसके बाद मैंने D7 लिखा, पहला क्लोक, फिर क्लोक, फिर क्लोक, फिर क्लोक, फिर क्लोक हो गया, तो पांच क्लोक वाइज हो गए, हंड्स रूल फॉलो हो गया। लेकिन मैंने थोड़ी गड़बड़ करने की कोशिश की, कहां पर? D4 में। D4 में मैंने clock anti clock clock anti clock, तो मैंने बच्चों से पूछा वायलेशन हुआ, कहते हाँ जी वायलेशन हो गया। किसका वायलेशन हो गया? Violation of the Hund's rule. क्यों? क्योंकि हंड्स ने कहा था डीजनरेट में जब भी इलेक्ट्रॉन एंटर करे then with maximum unpaired maximum same spin के साथ एंटर करना चाहिए। उसके बाद मैंने D4 वापस लिखा, clock anti clock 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 लिख दिया। कहते ये क्या कर रहे हो भाई, ये तो फिर अगेन किसका वायलेशन हो गया? Of the Hund's rule.
Hund's rule.
क्यों? क्योंकि हंड्स के अकॉर्डिंगली डीजनरेट में जब इलेक्ट्रॉन भरोगे maximum same spin के और मैक्सिमम अनपेयर्ड होने चाहिए, then after pairing will be start.
Same unpaired.
हाँ जी इश्मीत जी, अब आप, आप बात कर सकती हैं मेरे से।
हाँ जी सर, हो गया क्लियर। सर आप जो वो सुपरस्क्रिप्ट में आप नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ही लिख रहे हो ना?
अंश आ, हाँ हाँ हाँ, उसको कभी ऐसे नहीं बोलना पी पावर फोर, उसको पी फोर ही बोलना होता है, पी रेज टू फोर नहीं बोलना, उसको पी फोर ही बोलना है।
उसी से।
अंशिता क्वेश्चन पूछेगी, अंशिता क्वेश्चन पूछेगी। अंशिता की आवाज मुझे जितनी उसकी ओरिजिनल है उसकी वन बाई हंड्रेड आ रही है। अंशिता की आवाज हम तक नहीं पहुंच पा रही है, बाकी बच्चों को सुन रही है अंशिता की आवाज?
No sir.
No sir. No sir.
नहीं, वो, वो शायद माइक से दूर जाकर बैठी है, मुझे लगता है तीन सवा तीन किलोमीटर पे।
Sir.
चलो बाद में देखते हैं अंशिता को। अंशिता तुम्हारी आवाज जब आ जाए वापस तो मेरे से बात कर लेना। बाकी बच्चे जल्दी जल्दी पूछो क्वेश्चन।
सर
हरमीन, हरमीन का नंबर लग रहा है, हरमीन।
सर सर हाँ जी सर जो पी सब शेल है सर उसमें सिर्फ सिक्स इलेक्ट्रॉन्स ही होंगे ना सर क्योंकि
कारण है ना, तीन ऑर्बिटल है, बिल्कुल ठीक है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट।
Okay sir.
और, और कोई बच्चा बोलो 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 फटाफट बोलो, और कोई बच्चा बोलो। चलो किसी के पास कोई डाउट नहीं बचा, तो हमारा
No sir.
No sir.
No sir.
ये अब हमारा ये हंड्स रूल खत्म हुआ, ठीक है जी। अब हम हंड्स रूल के बाद पाउलीज एक्सक्लूजन रूल की तरफ बढ़ते हैं। वो मैं यहाँ लिखने जा रहा हूं, पेज नंबर जो भी नेक्स्ट होएगा, पेज नंबर थ्री कर रहा हूं ऐड। अंशिता जब तुम्हारी आवाज आ जाए तो मेरे से बात कर लेना हाथ खड़ा करके। पाउलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल बोल दो या पाउलीज एक्सक्लूजन लॉ बोल दो। एक्सक्लूजन वर्ड का मतलब क्या होता है? रिस्ट्रिक्शंस, एक्सक्लूड कर देना, रिस्ट्रिक्शंस की बात कर रहा है आपसे वो, मतलब रोक लगा देना। Pauli's restriction rule, Pauli's restriction rule. तो इन भाई साहब ने क्या कहा, बड़े सिंपल से चार पांच वर्ड्स हैं, बड़े सिंपल सिंपल से, और जो तुम्हें ऑलरेडी आते हैं, तुम ऑलरेडी एक्सपर्ट हो इस मामले में। भाई साहब क्या बोल रहे हैं, one orbital can accommodate maximum two orbitals with opposite spin. इसको सिंपल वर्ड्स में और कर दें, एक ऑर्बिटल मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन रख सकता है विद अपोजिट स्पिन। एक orbital, orbital, O R B I T L, not orbit, orbital. देखना चाहते हो तो ये देखो जी, ये रिवीजन था। एक शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, टू एन स्क्वायर। एक सबशेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, two two L plus one. और एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम टू। तो आपने पाउली तो पहले ही पढ़ लिया, आपने पाउली तो पहले ही पढ़ लिया, clear ना।
Two. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
और एक बात मैं सबसे बोल देता हूं, किसी को भी क्वेश्चन पूछने में कोई हेजिटेशन नहीं होना चाहिए।
Yes sir.
इस ऑनलाइन के टाइम पे अगर आप इंटरेक्शन नहीं करते हो तो ये मान के चलो कि आपके साथ डिस्ट्रक्टिव चीजें जुड़ गई हैं। जरूरी है कि विदाउट एनी हेजिटेशन, और मैं तो बार-बार बच्चों को बोलता हूं, ये बीमारी किसी को ना लगे, ये एक बहुत खतरनाक डिजीज है, कोरोना से भी खतरनाक है ये। पता है क्या बीमारी है?
Yes sir.
लोग क्या
लोग क्या कहेंगे?
लोग क्या कहेंगे?
कहेंगे?
लोग कहेंगे।
हाँ क्लियर ना?
क्या कहेंगे?
हाँ क्या कहेंगे <laughs> लोग, क्या कहेंगे? और ये बीमारी लगी, अरे तुम अपने बारे में सोचो यार, लोग तुम्हारे बारे में क्या सोच रहे हैं, छोड़ो ना, गोली मारो ना लोगों को। और ये सोचते तो आज जितने भी लोग हाई लेवल पे पहुंचे वहां पहुंच ही ना पाते, क्योंकि लोगों ने तो हमेशा टांग फंसानी होती है हर जगह पे। तो इसलिए उनके बारे में सोचना बंद करो, थिंक सिर्फ अपने बारे में सोचो, अपने बारे में सोचो। पूछना है बिंदास पूछो, इंटरेक्शन करो, वही आपका डेवलपमेंट करवाएगा। स्ट्रेट फॉरवर्ड सी बात है। लो जी, पाउलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल की बात कर रहा हूं, और एक और भी है, क्लियर ना, वो बाद में बताऊंगा कभी। आपने ना ये खरीद लेना है, इसको चलाना है ऑलवेज।
ये क्या है सर?
एलएमएल, ये पूरी लाइफ ये वाला ड्राइव करना है तुमने, एलएमएल।
सर ये
सर ये क्या है?
इसकी फुल फॉर्म बता
क्या है?
क्या सर?
लोड मत लो।
लोड मत लो, ठीक है ना, लोड मत लो, लोड लेने के बाद तो कुछ भी नहीं हो पाएगा, ठीक है ना।
ओके सर।
Okay sir.
हाँ जी।
तो दो चीजें हमेशा होनी चाहिए, एक तो एलके के सिंड्रोम और लोड मत लो। जब लगे कि लोड हो गया, अपने पेरेंट्स से बात करो, पेरेंट्स से बात करने में दिक्कत हो रही है मेरे से बात करो, बाकी तीन टीचर हो रहे हैं उनसे बात करो, क्लियर। लेकिन लोड मत लो, दो साल ऐसे निकाल के ना बिना लोड लिए तो डॉक्टर नजर आओगे दो साल के अंदर अंदर ही। बस समझते जाओ चीजों को। इलेवेंथ बहुत अच्छी होनी चाहिए, ट्वेल्थ गारंटीड अच्छी हो जाएगी। पाउलीज एक्सक्लूजन में मैंने दो बार बोल दिया, तीन बार और बोलूँगा। ये क्या भाई साहब बोल रहे हैं, one orbital can accommodate the maximum two electrons with opposite spin. इसको थोड़ा सा और तरीके से बोलते हैं, एक ऑर्बिटल में ज्यादा से ज्यादा हम दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, वो होंगे अपोजिट, अपोजिट स्पिन के, ठीक है जी, अपोजिट स्पिन के। अगर आप मेरी बात को समझ पा रहे हो तो लिखूं जी अब मैं इसको, one orbital, one orbital can accommodate two electrons with
Opposite spin.
opposite spin.
Pen.
एक ऑर्बिटल ज्यादा से ज्यादा दो ऑर्बिटल को ही, आ, दो इलेक्ट्रॉन्स को ही अपने अंदर रख सकता है, वो भी दोनों एक दूसरे के अपोजिट स्पिन के ही होंगे। इसके एग्जांपल्स मैं लेके आता हूं, ध्यान से सुनना। ये मेरे पास मान लो वन एस वन है, यहां मेरे पास वन एस टू है। इसकी एक और लैंग्वेज बोलूंगा मैं, वो पता ही क्या है, इसी पाउली की एक और लैंग्वेज बोलूंगा मैं, और करके बोलूंगा, वो पता ही क्या है, आ, किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन्स के लिए, for any two electrons, any two, any two, कहीं भी पड़े हो दुनिया में, clear, for any two electrons all the four quantum numbers never be same. चारों क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकती। यहां शुरू करें अपना game, N L M S, इसको बॉक्स में बंद कर दिया, इसको भी बॉक्स में बंद कर दिया। मुझे इसके फर्स्ट इलेक्ट्रॉन की सारी जानकारियां निकालनी है और इसके सेकंड इलेक्ट्रॉन की सारी जानकारियां निकालनी है, जिसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है, इसको और इसको। लो जी, ये दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, एन का वैल्यू वन वन, सबको समझ में आता होगा, एल का वैल्यू जीरो जीरो, सबको समझ में आता होगा, एम का वैल्यू अगेन जीरो जीरो, सबको समझ में आता होगा।
Zero.
लेकिन तीन चीजें सेम हो गई, कुछ तो डिफरेंट है,
Spin.
Plus half,
Positive half, negative half.
Half and minus
तो और कोई सैंपलिंग कर लो। एग्जाम्पल नंबर वन के बाद example number two, clear. Example number one के बाद एग्जाम्पल नंबर टू। यहां हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से सुनोगे। ये मैंने कोई भी दो इलेक्ट्रॉन लिख लिए, जैसे टू पी वन लिख लिया और यहां थ्री पी वन लिख लिया। इसको तो देखते ही समझ में आ गया कि इसके लिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर ही डिफरेंट हो
डिफरेंट है।
डिफरेंट होगा।
गया है, एन एल एम एस। ठीक होगी बात। ये क्या है जी, टू, ये क्या हो गया three.
Two two three.
तो मैं तो कह रहा हूं आपसे, दुनिया में कहीं भी दो इलेक्ट्रॉन पड़े हो, उनके चारों क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकते। देखो जैसे सुनो, शहर सेम है, ठीक है, चंडीगढ़ में रहते हैं दो लोग, दोनों का कॉलोनी भी सेम, मतलब सेक्टर भी सेम है, यहाँ सेक्टर के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन हो तो सेक्टर मान लो एक्स वाई जेड कहीं भी रहते हैं, ठीक है। तीसरी बात, उनका उसके अंदर गली या फिर मकान नंबर भी एक है और नाम सेम होकर कुछ तो डिफरेंट होएगा। मैं कह रहा हूं शहर सेम है, सेक्टर सेम है, उसके बाद कोई उसका भी सब डिवीजन हो वो भी सेम है, लेकिन बंदों की शक्ल तो एंड में जाकर अलग अलग हो ही जानी है ना, नाम भी सेम कर लो किसी का। तो अगर तुम बायोलॉजिकल भी जाओ, तुम तो ज्यादा एक्सपर्ट हो, तो यार फिंगरप्रिंट तो अलग अलग होंगी ना। इस दुनिया में
Yes.
Yes.
एटलीस्ट एंड तक पहुंचते पहुंचते कुछ तो डिफरेंट हो जाएगा ना दो बंदों का। दो बंदे एग्जैक्टली सेम क्लोन के अलावा कहीं नहीं हो सकते। क्लियर? उस झंझट में हम फंसेंगे नहीं क्योंकि वो बायो का पार्ट है। तो ये दो हो गया, ये तीन हो गया। एल की वैल्यू वन वन है, एम की वैल्यू मुझे पता नहीं है, मैं इसको जानबूझ के पीजेड लिखकर सोल्व कर लेता हूं।
One one.
जीरो जीरो हो गया, क्लियर। उसके बाद एस की वैल्यू प्लस हाफ हो गया, प्लस हाफ हो गया। कुल मिलाकर मिनिमम से मिनिमम एक क्वांटम नंबर तो आपको डिफरेंट दिखेगी ही दिखेगी, एटलीस्ट वन। इसकी वर्डिंग बनाऊं, one orbital can accommodate maximum, maximum, ये वर्ड रह गया यहां पर, maximum two electrons with opposite spin. इसी का दूसरा वर्जन बोल दूं अगले पेज पर जाकर।
Yes.
Yes, sir.
हाँ जी,
Yes.
Yes, sir.
इसका दूसरा फॉर्म। इसके बाद फिर हम हाइड्रोजन से लेकर जिंक तक की electron configuration भरने वाले हैं जी। सुनो, for two electrons all the quantum numbers, all the quantum numbers are never be same. अच्छा, चारों क्वांटम नंबर सेम होने का दूसरा मतलब यही हुआ ना, एक ही इलेक्ट्रॉन है, वो दो इलेक्ट्रॉन है ही नहीं।
Yes sir.
आपको पता है क्वांटम नंबर की डेफिनेशन क्या थी?
Same हो गया
Quantum numbers are those which gives the complete information about electron.
Information about electron.
Electrons.
अगर चारों क्वांटम नंबर सेम होगी तो वो दो इलेक्ट्रॉन हो ही नहीं सकते यार, वो तो इलेक्ट्रॉन ही एक होएगा।
अगर चारों क्वांटम नंबर सेम हो गई तो वो दो इलेक्ट्रॉन हो ही नहीं सकते, वो एक ही इलेक्ट्रॉन के बारे में बात हो रही है। डीएनए फिंगरप्रिंट भी सेम आ रहा है, तो वो यहीं से समझ जाते हैं फोरेंसिक लैब वाले कि ये दो बंदे नहीं है। मान लो एक जगह हेयर मिल गया, एक जगह स्किन का कोई पार्ट मिल गया, दोनों का उन लोगों ने डीएनए चेक किया और दोनों डीएनए सेम आ रहे हैं, तो ये नहीं कहेंगे दो बंदों के, बोला एक ही क्रिमिनल था, दोनों के दोनों का डीएनए मैच कर रहा है, बाल का भी, हेयर का भी और स्किन का भी। वो कहेंगे जी बंदा एक है। हाँ, उनको दो फिंगरप्रिंट मिलते, दो डीएनए मिलते उनको, तो कह देते यार दो बंदे थे, एक बंदा नहीं है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं अगर आपको चारों क्वांटम नंबर सेम मिल रही है, अगर आपको चारों क्वांटम नंबर सेम मिल रही है, तो साफ सी बात है क्या कि वो दो इलेक्ट्रॉन हो ही नहीं सकते, एटलीस्ट एक क्वांटम नंबर तो डिफरेंट होनी चाहिए for the two different electrons.
एक ही इलेक्ट्रॉन चेंज होगा।
अब जल्दी से एक मिनट का अवनी का क्वेश्चन आ रहा है, जल्दी से कर लो।
सर लास्ट पेज पे जो एग्जाम्पल टू लिखी है टू पी वन और थ्री पी वन सर उनका एम जीरो कैसे है?
हाँ जी, पी जेड कर दिया ना बच्चे हमने इंटेंशनली, आप याद करो, शायद भूल गए आप, मैं वह याद करवा देता हूँ।
Okay sir. सर पी जेड के लिए तो जीरो था।
जी जी जी, वही मैंने जानबूझ के पीजेड लिखकर ताकि मैं आपको ये समझा पाऊं कि कम से कम एक क्वांटम नंबर तो अलग होएगी।
पी जेड जीरो होता है।
हाँ, आप सारे अलग करना चाहते हो तो आ जाओ मेरे साथ, रिवीजन एक मिनट लेट करते हैं हम थोड़ा सा। सुनो, यहां मैंने टू पी एक्स लिख दिया, यहां मैंने थ्री डी जेड स्क्वायर लिख दिया, ठीक होगी बात। अब मेरे पास एन की वैल्यू है, यहां एन की value three है,
Three three
Three.
L मैं भूल गया भाई,
One.
one one and two
one है, To है,
Two.
two
ये प्लस माइनस वन कुछ भी हो सकता है, ये जीरो ही होएगा।
yes sir वो जीरो ही होगा।
अब यहां मैंने वन लिख दिया, यहां मैंने सिक्स लिख दिया, मुझे सिक्स इलेक्ट्रॉन के बारे में जानकारी चाहिए, क्लियर, या मुझे फर्स्ट के बारे में जानकारी चाहिए, तो इसको जब मैं लिखता हूं इधर क्लॉक और एंटी क्लॉक,
Yes sir.
और एंटी क्लॉक
क्योंकि हमें तो कुछ पता नहीं है, तो प्लस माइनस हाफ लिख दिया, ठीक है। और यहां जब मैं एस लिखने वाला हूं अवनी, ठीक है, यहां वन, यहां टू, यहां थ्री, ये Four, ये, तो इट
Minus half.
Minus half.
में माइनस हाफ और Plus half, क्योंकि हम इसका उल्टा गेम भी तो चला सकते हैं,
Minus.
यस सर
ठीक है जी। तो अब मुझे क्या दिखाना था, इसका प्रिंसिपल भी अलग है, इसका एजीमुथल भी अलग है, इसका मैग्नेटिक भी अलग है, इसका स्पिन भी अलग है, स्पिन मान लो प्लस हाफ है, माइनस हाफ है, जो भी है।
spin भी अलग।
लेकिन एक बात है ना, बच्चे कहते हैं सर चारों अलग हो गई, मैंने कहा इसमें चारों अलग, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है चारों अलग हो गई, चारों सेम नहीं होनी चाहिए, चारों अलग हो गई तो ठीक है, चारों अलग हो गई। यार इस दुनिया में तो कितने लोग अलग अलग शक्लों के घूम रहे हैं, तो, तो तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ तुम्हें पता है क्या अजीब लगता है, जब दो सेम शक्लों के बंदे मिल जाते हैं, तुम देखते हो देखना इसकी शक्ल कितनी सेम है एक दूसरे की, तुम्हें अजीब वो लगता है ना।
एक जगह पे दस लोग बैठे हैं, सबकी शक्लें अलग है, तुम्हें कोई इसमें क्या अलग है? लेकिन उसी दस में दो लोग ऐसे बैठे हो जिनकी शक्लें मैच कर रही हो, तुम बोलो यार ये ट्विंस लग रहे हैं, शक्ल मैच कर रही है, देखना इस चीज की शक्ल मैच कर रही है। आप इसी पे इसी पे गेम खेलते हो ना यार कितना सेम है, कितना सेम है, तो सेम होना ही प्रॉब्लम है, अलग होने में क्या प्रॉब्लम है? सांची को क्वेश्चन पूछना है, जल्दी से पूछो।
ये सर जो आपने फर्स्ट एग्जांपल करवाई अभी इसमें
लो जी आ गई,
सर इसमें आपने सेकंड वाले वन एस टू में हाफ माइनस हाफ क्यों लिया?
ये वाले कह रहे हो आप?
Yes minus half yes
हाँ, पहला क्लोक दूसरा एंटी क्लोक, तो प्लस हाफ माइनस हाफ ही लेना था। कल स्पिन क्वांटम number की थी हमने, कल हमने स्पिन क्वांटम number किया था, उसमें क्लॉकवाइज एंटर कर रहा है plus half, anti clockwise enter कर रहा है माइनस हाफ।
sir yes sir
आप एक काम कर सकती हो क्या कि पहले वाले को माइनस हाफ दूसरे वाले को प्लस हाफ ले लो, चल जाएगा, लेकिन ये दोनों होंगे एक दूसरे के अपोजिट ही।
Negative half.
सर बट हमने one s two
वन एस टू का सेकंड इलेक्ट्रॉन ये रहा ना,
ओके सर
जिसको मैंने हाईलाइट किया है उसकी सारी जानकारी चाहिए।
सर बट हम इसमें फर्स्ट क्यों नहीं कंसिडर कर सकते?
तो दोनों सेम ही हो जाएंगे फिर तो, हम दोनों सेम इलेक्ट्रॉन को ही कम, ये पहला और पहला दोनों सेम ही तो है, इसी इलेक्ट्रॉन को तो कॉपी किया आपने यहाँ पर।
One s ओके सर
जब आप वन एस के बाद वन एस टू भर रही हो ना, तो ये वन तो सेम कॉपी पेस्ट हो गया। जब आप वन एस वन और वन एस टू कर रही हो ना, सेकंड इलेक्ट्रॉन ही अलग होएगा ना, फर्स्ट तो सेम कॉपी पेस्ट हो गया, एक बंदा तो ऑलरेडी था, तुम दूसरा जो बंदा एंटर कर रहा है उससे फर्स्ट को कंपेयर कर रही हो ना।
यस सर मुझे समझ में आ गया।
और दो तीन हाथ खड़े हुए थे, जल्दी जल्दी बोलो।
सर जो नेक्स्ट पेज पे थ्री डी स्क्वायर वाली exam three D Z square वाली एग्जाम्पल है सर इसमें हमें सिक्स इलेक्ट्रॉन का कैसे पता चला?
नहीं, मैंने लिख कर दिया है कि हम सिक्स इलेक्ट्रॉन को कंपेयर करें, ये क्वेश्चन पेपर में आएगा।
Okay sir.
उसने कहा जी टू पी एक्स का फर्स्ट और थ्री डी जेड स्क्वायर के सिक्स्थ को कंपेयर करना है, ये लिखा लिखा है क्वेश्चन है हमारे पास।
Okay sir.
और बोलो कोई अच्छा, इसके बाद मैं electron configuration शुरू कर रहा हूं भाई, फिर मैग्नेटिक मोमेंट।
सर जो आपने सेकंड एग्जाम्पल दिया था पिछले पेज के ऊपर सर वहां भी तो एस प्लस दोनों पॉजिटिव भी हो सकते हैं और दोनों नेगेटिव भी।
हाँ हाँ बिल्कुल, अभी जो लिखा था उसके अकॉर्डिंगली आंसर दे दिया मैंने, और आपकी बात हंड्रेड परसेंट सही है, ये माइनस भी हो सकते हैं, लिखने का स्टाइल अगर माइनस हाफ होएगा तो उल्टा लिखोगे तो माइनस हाफ लिखना पड़ेगा।
सर जैसे अब आपने थर्ड एग्जांपल में लिखा है तो जैसे आपने अब थर्ड एग्जांपल में ऐसे लिखा है, पहले में प्लस माइनस लिखा है, सेकंड में माइनस प्लस लिखा है, तो वो उसके अकॉर्डिंग
अंशिता या तो ना पता क्या करो, तुमने हेडफोन लगा रखे हैं तो हटा दो यार, डायरेक्ट बात कर लो।
सर वैसे फिर बिल्कुल।
सर वो ये प्लस और माइनस हाफ का पूछ रही है कि आपने एक में तो
वो तो कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है ना, प्लस हाफ माइनस हाफ।
आपको जो कॉन्फ़िगरेशन आपने अपनी तरफ से लिखा है पहली बात, या आपको जो कॉन्फ़िगरेशन प्रिंटेड फॉर्म में क्वेश्चन में मिल गया, नो बिहेव उसके अकॉर्डिंगली आपने अपना आंसर देना है। अगर ऐसा लिखा मिल गया तो प्लस हाफ लिख दो, ऐसा लिखा मिल गया माइनस हाफ लिख दो। मैंने दोनों चॉइस लिखे क्योंकि मुझे क्वेश्चन नहीं मिला था, तो मैंने सीधे इसके अकॉर्डिंगली काम कर लिया, प्लस हाफ माइनस हाफ।
Yes.
इसमें मैंने one two three four five तक क्लॉक चलाया, छठा एंटी क्लॉक मिल गया मुझे। हम्म, अगर मैं पहले क्लॉक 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 चलाता हूं तो छठा एंटी क्लॉक मिल जाएगा, अगर मैं एंटी क्लॉक चलाता हूं तो छठा मुझे क्लॉक मिल जाएगा, सिंपल।
सर
हाँ जी गुरलीन।
सर पिछले पेज में वही वाला सेकंड एग्जांपल में फिर हम plus minus half plus minus half लिख ही सकते हैं।
नहीं नहीं, अगर तुम टू पी वन और थ्री पी वन कर रही हो ना तो हमारी चॉइस है ना, लिख सकते हैं। इशमीत को भी सेम आंसर दिया मैंने, इशमीत को मैंने बोला हाँ लिख सकते हैं, बट ये कि एक तो मैं इसको थ्योरी में, एक तो मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन करके देख के आ रहा हूँ, एक मुझे लिखा कैसे मिलता है उसके अकॉर्डिंगली बिहेव करना है।
ओके सर।
अगर आप यहाँ इस ये वाला एरो दे दिया तो मुझे प्लस हाफ ही लिखना पड़ेगा ना, क्लॉकवाइज है ना ये।
यस सर, तो सर नेक्स्ट अगले एग्जांपल्स में भी फिर आप
हाँ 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 बिल्कुल है, मैं तो फ्लेक्सिबिलिटी दे रहा हूँ इसमें, बट ये कि पहला क्लॉक तो सारे क्लॉक जाने चाहिए, पहला एंटी क्लॉक तो सारे एंटी क्लॉक जाने चाहिए, ये नहीं कि क्लॉक फिर एंटी क्लॉक फिर क्लॉक, वो काम गड़बड़ हो जाएगा फिर।
ओके
तो यह फ्लेक्सिबिलिटी है आपके पास। भाई शुरू करें, आज की क्लास भी निकल जाएगी नहीं तो एक बत्तीस हो गए।
Yes, sir.
मैंने हाइड्रोजन से जिंक तक electron configuration, फिर उनके एक्सेप्शन, और फिर आपको मैग्नेटिक मोमेंट सिखाना है, फिर हम चैप्टर के विनर हो जाएंगे भाई।
Yes. Yes.
फिर एक श्रोडिंगर वेव इक्वेशन बचेगी, वो कोई ज्यादा बड़ा इश्यू है नहीं। चलो जी, जिनके तीन चार हाथ खड़े थे उनमें से किसी का फिर भी क्वेश्चन बच गया हो तो मेरे साथ आ जाना। इसके बाद हाइड्रोजन का electron configuration मुझे लिखना है। सबको इनके नंबर तो पता है, मैं एक बार आपको बता दूं। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium,
Boron,
Magnesium,
magnesium, aluminium,
Magnesium,
aluminium,
silicon,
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 phosphorus,
Phosphorus, sulfur,
sulfur, chlorine,
chlorine,
chlorine, argon,
argon,
potassium,
calcium, potassium, calcium,
अरे
Calcium, calcium,
calcium,
अब क्या हो गया?
Scandium,
हाँ, scandium,
titanium, vanadium,
titanium, vanadium, chromium,
Titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt,
chromium,
zinc, zinc,
iron, cobalt, nickel,
cobalt, nickel, zinc, copper, zinc.
Copper, zinc.
Zinc.
ठीक है भाई, ये फर्स्ट नंबर पे है, ये सेकंड नंबर पे है, थर्ड नंबर पे है। जिनको याद नहीं हो डिप्रेशन में मत चले जाना, ये कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मारा किसी ने अगर बताया तो। मैं उनको भी ये नहीं कह रहा कि उन्होंने बहुत बड़ा काम कर रखा है कोई, जिनको याद नहीं है उनको याद हो जाएंगे, टेंशन मत लेना। जनरली मैंने देखा है बच्चे बाद में कहते हैं सर उनको तो इतने सारे याद हैं, मुझे तो एक भी याद नहीं है। तो इसमें कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, जैसे जैसे दो साल प्रैक्टिस करोगे वैसे वैसे याद होते चले जाएंगे। क्लियर ना? वो डिपेंड करता है आप जिस स्कूल में थे आपका टीचर आपको कैसे काम करवा रहा था ना। तो कई बार वो जबरदस्ती करते हैं आपके साथ में, कई बार बच्चे की खुद इच्छा होने लगती है कि मैं इसको याद कर लूं।
लेकिन इसका फ़ायदा कहीं नहीं मिलता, कहीं नुकसान नहीं मिलता, क्योंकि एटॉमिक नंबर के साथ ही सब चीज़ें हमें लिखी लिखाई मिल जाती हैं। लो जी, ये थर्टी कॉन्फ़िगरेशन है, हम सीखने हैं भरने। इलेक्ट्रॉन स्टेप टू स्टेप और जो चार रूल थे, एक मिनट का रिवीजन होने वाला था। पहले मैं आबोज रूल सिर्फ़ आपको पाँच चार वर्ड्स में बता रहा हूँ। Enter electron according to increasing energy of the shell. Number two, n plus L rule. If the n plus L is less, electron enter first. If n plus L is same, then electron enters in n in that subshell,
Lower n value.
Lowest first.
lower value of n. Then third, that is the that is the Hund's.
Lower n value of Hund's rule.
Clear? It is applicable for degenerate orbitals. When electron enter in the degenerate orbital, maximum should be unpaired, then after pairing will be start. Clear? If start with clockwise, then all should be clockwise. If anti-clockwise, then all should be anti-clockwise. Then Pauli's um, Pauli's exclusion restrictions. One orbital can accommodate maximum two electrons with opposite spin. तीसरा आएगा तो तीसरे को कल मैंने आपको बताया था रिपल्शन लगेगा, उसको धक्के मार के बाहर कर दिया जाएगा। भाई साहब आपके लिए कोई जगह नहीं है, आप यहाँ ना इनडिसिप्लिन फैला रहे हो, तो तीसरे इलेक्ट्रॉन को बाहर कर दिया जाएगा। और तीसरा इलेक्ट्रॉन किसी ने दिखा दिया, कहते जी कौन से रूल का वायलेशन हुआ है, आप बोलो साफ़ दिख रहा है पाउलीस का वायलेशन हुआ है। कोई क्लोक करते करते बीच में एंटी क्लोक डाल गया, तो कौन से रूल का वायलेशन हुआ, आप बोलो यार साफ़ दिख रहा है इसमें हंड्स का
हाँ
Hund's
वायलेशन हुआ। तो ऐसे बड़े सिंपल सिंपल से क्वेश्चन आएँगे।
जरूर।
इन electron configuration को भरते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। इसके साथ ही आपका सेक्शन नंबर एट, उसके सारे के सारे क्वेश्चन आप डन कर सकते हो। क्लियर? आज के बाद ना उसमें टोटल क्वेश्चन उन्होंने दिखा रखे हैं 42। उसके बाद शेप्स ऑफ़ ऑर्बिटल है, वो मैं ऑलरेडी आपसे डन कर चुका हूं। बस एक ग्राफिकल पार्ट आपसे मैंने डिस्कस करना है, देखते हैं मौका लगता है तो आज, तो उसके बाद आपका ये कंप्लीट डन हो जाएगा। मेरे साथ रहो। हाइड्रोजन वन एस वन, कहते ये क्या कर रहे हो? अगर आपको बोहर स्कीम वापस लिखनी है तो लिख दूं। उसका पहला इलेक्ट्रॉन कहां गया था आपको याद है? One S.
One S one में।
और S की मैक्सिमम कैपेसिटी क्या है?
One S.
Two eleven
Zero.
ओए नाम नहीं पूछा, maximum electron, बच्चा सही बोल रहा है।
zero zero
मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स एस में कितने आ सकते हैं? टू।
Two.
अगर इसको बॉक्स के फॉर्म में दिखाना चाहते हो तो it is. उसके बाद helium, what is the number of electron? Two. How can you arrange these electrons? One s two. और कैसे लिखोगे? One clockwise and anti clockwise. और बड़ा सिंपल, जैसे घर में सीढ़ियाँ चढ़ते हो ना, अच्छा पहले ऐसे करते हो, पहले चौथी सीढ़ी पे जाते हो, फिर पहली पे आते हो, फिर छठी पे जाते हो, फिर दसवीं पे जाते हो, ऐसा करते हो?
No.
No sir.
Sir.
ऐसे तो पता चले कि चलने जोगे नहीं बचा बंदा।
<laughs>
<laughs> पहले पे, फिर दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथी पे, यही तो रूल है। और यही यही अगर केमिस्ट्री वाले बता रहे हैं तो दिक्कत है। हाँ कहते समझ नहीं आ रहा, मैंने क्या समझ नहीं आ रहा? कहते जी इलेक्ट्रॉन कैसे भरेंगे? मैंने कहा इंक्रीजिंग एनर्जी ऑफ शेल, पहले लेस में फिर हाई में, इंक्रीजिंग एनर्जी ऑफ सबशेल पहले लोअर में फिर हायर में, increasing energy of shell then subshell, अगर मल्टी हो तो सबशेल का जिक्र हो गया। और अब इलेक्ट्रॉन सिमेट्री डिसिप्लिन फॉलो करते हुए भरने, मतलब अगर क्लोक तो सारे cloak cloak cloak, then after pairing will be start, और एक में दो से ऊपर भरने नहीं है। देखो कितनी हाई लेवल इसमें डिसिप्लिन मेंटेन हो रहा है। तीसरा भरोगे तो गेट आउट हो जाएगा, क्यों जाएगा? क्योंकि इसमें रिपल्शन लगेगा, मैग्नेटिक मैग्नेटिज्म भी उसको अपोज करेगा इलेक्ट्रिकल चार्ज के अलावा। लो जी, अगर आपको मेरा वन एस वन और वन एस टू समझ में आया तो, तो आपको हीलियम भी, लिथियम भी समझ में आ जाएगा। किसी को बोहरबर स्कीम वापस लिखवानी हो तो मेरे से बात कर लो, मैंने खुली छूट दी आपको बात करने की बच्चे, कोई आपको सुनना भी नहीं चाहता, मेरे को कौन सुनना चाहता, मजबूरी में सुनते हैं, इसलिए बोल सकते हो, कोई भी कुछ भी बोल दो सब्जेक्ट से रिलेटेड। क्या आपको हाइड्रोजन, हम्म हम्म
सर अभी आप सर अभी आपने जो बताया ना दोबारा बता।
लो जी वापस बता देते हैं सांची, मैं सबसे पहले यहाँ वन एस, यहाँ टू एस, यहाँ थ्री एस, यहाँ फोर एस, यहाँ फाइव एस, यहाँ सिक्स एस, यहाँ सेवन एस, यहाँ टू पी, यहाँ थ्री पी, यहाँ फोर पी, यहाँ फाइव, ये six P, seven P, three D, four D, five D, six D, seven D, four F, five F, six F, seven F लिखूंगा, ठीक है। और अगर ये कॉन्फ़िगरेशन आ गए तो समझ लो कि आपका अगला चैप्टर बड़ा अच्छा होने वाला है, नाम है पीरियोडिक टेबल।
तो सर ये स्कीम तो हमें हर बार बनानी पड़ेगी इसके बिना तो।
सर
नहीं नहीं नहीं, याद हो जाएगी, याद हो जाएगी, याद हो जाएगी,
ओके ओके।
सर मैं ये नहीं पूछ रही, मैं पूछ रही हूँ आपने जो बताया कि मैग्नेटिक।
ठीक है ना। मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं सांची, उसी से जुड़ा है ये, मैंने रूट पकड़ी है ना, उसी से जुड़ी बात है। टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, मैं उसी को बताऊंगा जो तुमने पूछा हुआ है। लो जी, सबसे पहले हाइड्रोजन की बात कर ले। How many electrons are here? One.
One.
One
One.
कहां एंटर करवाओगे? वन एस में।
One
One S.
One S.
S one.
One S one.
और वन एस की मैक्स कैपेसिटी क्या है? मैं लिख देता हूं जी यहां पे,
Two.
Two S.
Two.
बिल्कुल है जी।
Two
ये मेरे पास सबशेल्स हैं जिनके नाम S, P,
S P D
P D F.
D, F हैं।
P D F.
S में दो, पी में छह, डी में दस, और ये मैक्स इलेक्ट्रॉन्स इसमें आ रहे हैं।
P
यहां किसी को दिक्कत है तो बात कर लो,
No.
ठीक है जी।
no sir.
तो एस में दो से ऊपर इलेक्ट्रॉन तो जा नहीं सकते, लेकिन हमें तो एक ही भरना है। आ, एक बंदे ने घर खरीदा, उसमें चार कमरे थे, क्लियर। उसने अपनी दोनों लातें खोली और एक कमरे में रख दी, अपनी गर्दन उठाई दूसरे कमरे में रख दी, क्लियर। फिर अपना ये वाला जो नीचे वाला हिस्सा था ये दूसरे कमरे में रख आया, और चौथे में उसने अपनी आत्मा छोड़ दी। ऐसे होएगा?
No.
No sir.
हाँ, तो सिंपल ना, अगर ऐसे में दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, आपके पास एक ही है तो भर दो ना एक, लेकिन तीन नहीं भरने कभी भी।
क्योंकि उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है? दो की है।
टू
तो इसको अगर बॉक्स में लिखना चाहते हो तो ये लो जी, कोई बच्चा
okay
one
इस पे ऑब्जेक्शन कर सकता है, सर ये भी ठीक है, हाँ बिल्कुल, बोथ are correct. अब सांची इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, अब आप फुलफिल कर दोगी, सीक्वेंस में चलेगा।
वन एस के अंदर फुलफिल हो जाएगा।
अब आप इसको ऐसे लिखना चाहती हो या ऐसे लिखना चाहती हो, फर्क क्या है? कुछ भी नहीं, लेकिन पहले इलेक्ट्रॉन में जरूर फर्क था।
yes sir.
चलो जी, अब इसके बाद
Sir मैंने ये पूछा था कि थर्ड इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं आ सकता है सेकंड ही, वो आप रीजन
रिपल्शन लगेगा, इसी को तो पाउलीस एक्सक्लूजन बोलते हैं।
यस सर, वही मेरा कनेक्शन टूट रहा था, मेरे को पता नहीं चला आपने क्या बोला।
वो रिपल्शन था, रिपल्शन था ना, कोई दिक्कत नहीं है, वो Repulsion था।
Okay sir.
एक चीज को 25 बार पूछ सकते हो यार, तुम इलेवेंथ में हो और मुझे समझ में रहेगी पूरे साल ये बात कि तुम इलेवेंथ में हो, क्लियर। और इलेवेंथ के अगर विनर है, ये मेरी मोरल ड्यूटी बनती है कि इलेवेंथ वालों को हम परफेक्ट बनाएँगे, ट्वेल्थ में तुम्हें छेड़ेंगे नहीं, तुम अपने आप ही काम करोगे, क्लियर। और ये मेरा बहुत खतरनाक वाला एक्सपीरियंस है हर बच्चे के साथ। और वो 400 नंबर पे स्टैंड करता है इलेवेंथ में, बारहवीं में जाकर देखता हूँ 625 से नीचे उतरता ही नहीं वो। और जो ऑलरेडी छह छह सौ नंबरों पे एग्जिस्ट कर रहे हैं वो 700, 680, 695, 700, इससे नीचे नहीं उतरते वो लोग। तो ये तो मेरा एक्सपीरियंस है बच्चों के साथ में। बस एक चीज की डिमांड होती है क्या, कि कंसिस्टेंसी मेंटेन रखो बस, क्लियर। दो साल एंजॉयमेंट उतना नहीं करना जितना तुमने नौवीं दसवीं में मजे मार लिए। लो जी, वन एस टू ये तो ऑलरेडी भरा हुआ था, अब किसका number लगेगा?
Two S one two S
Two S one.
two S one. इनको, इनको बॉक्स में लिखना है, लिख दो जी।
Two S one.
इसके लिए एक और अरेंजमेंट हम सजेस्ट करते हैं, क्या, ध्यान से सुनना। ये किसका कॉन्फ़िगरेशन था? वन एस टू, हीलियम का।
helium
next noble gas के बाद बदल दिया करो, ये नोबेल गैस है, अगर आपको नहीं पता तो मैं नोबेल गैसेस के दो चार नाम लिख देता हूं। नोबेल गैस क्लियर है, हीलियम नोबेल गैस है, neon, AR, krypton, xenon, Radon.
Krypton, xenon, radon.
ये जैसी अगली नोबेल गैस आ जाए तो उसको मेंशन कर सकते हो आप। ये एक हमें रूल दिया उन्होंने कि आप ऐसा कर सकते हो। जैसे लिथियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखना है तो आप वन एस टू को हीलियम लिखकर आगे टू एस वन लिख सकते हो, it is correct electron configuration of lithium. अब मैं आगे बेरिलियम किसी बच्चे से लिखवाऊंगा, बेरिलियम फोर्थ नंबर पे आता है, चार इलेक्ट्रॉन है इसके अंदर, तो मैं
सर लिथियम रिपीट कर दो।
क्या कह रहे हो बेटा, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड सिर्फ, ये सारे रिपीट हो जाएंगे, बार बार कर दूंगा, रिवीजन में कर रहा हूं इनफाइनाइट टाइम्स। तो अभिनव बोलो,
सर मैं वो आंसर देने के लिए हाथ खड़ा।
क्या क्या कह रहा है?
सर वो आंसर देने के लिए हाथ खड़ा किया।
हाँ बोलो बोलो, आंसर बोलो।
One S two two S two.
ठीक है, अगर इनको बॉक्स में लिखने में इंटरेस्टेड हो तो वन एस टू को ऐसे लिख दिया, टू एस टू को इस तरीके से लिख दिया। इसका और करके कॉन्फ़िगरेशन क्या लिखा जा सकता है, इसको हीलियम लिख दो,
Helium two S two.
Helium two S two.
Helium two S two.
Two S two लिख दो, क्लियर। अब इसके बाद मुझे बोरोन का electron configuration लिखना है। कोई बच्चा इंटरेस्टेड है बोरोन के लिए?
Yes sir.
Amarjot Singh.
Yes sir.
हाँ जी। Amarjot.
One S two.
One S two.
Sir इसमें
Two S two two P one.
Two S two Two P one.
sir.
Perfect answer. One S two इसमें भर दिया, फिर टू एस टू इसमें भर दिया, कमरे भरते जाए, होटल की बुकिंग फुल, इसको कर दो हाउसफुल हो चुका है। अब टू एस के बाद किसका नंबर लगेगा? टू पी का।
Two P.
हम ये कर कैसे रहे हैं? बिल्कुल पीछे चार रूल सीखे, ट्रैफिक रूल है, Left में चलना है इंडिया में, क्लियर।
Yes, sir.
हेलमेट पहन के चलना है, बिल्कुल। सीट बेल्ट लगानी है, बिल्कुल लगानी है, क्लियर। स्पीड ओवर स्पीड नहीं करनी, बिल्कुल नहीं करनी। तो सारे काम करे जा रहे हैं। One S two, two S two, अगला इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा।
वन।
और अब मैं कार्बन के बारे में बात करूंगा। है कोई बच्चा जो इंटरेस्टेड है?
Sir may I?
Sir इसको भी उसमें
यस।
One S Two two S two two P
One S two two.
One S two
two.
One S two two S two two P two.
ठीक है।
Two P two.
अब एक काम इन दोनों के लिए क्या किया जा सकता है, इसको
P two.
Boxes.
Helium को हीलियम के फॉर्म में लिख दो, इसको टू एस लिखकर टू पी वन लिख दो, इसको हीलियम लिखकर two S two two P two लिख दो।
Two S two two P two.
हाँ, इनको बॉक्सेस में लिखना हो बोरोन को और कार्बन को, तो पहला बॉक्स वन एस का, दूसरा बॉक्स टू एस का, तीसरा बॉक्स टू पी का कार्बन। पहला बॉक्स वन एस का, दूसरा बॉक्स टू एस का, तीसरा बॉक्स टू पी का। एस का बॉक्स हो तो एक ऑर्बिटल है, पी का बॉक्स हो तो तीन ऑर्बिटल है। ये मैंने गलत लिख दिया लास्ट वाला, ये ठीक है, है ना?
नहीं सर, पहले से ही लिखा था आपने।
पहले से ही लिखा था।
Yes sir.
एक सेकेंड, लो जी।
नो सर, अभी भी गलत है।
नो सर, सेम स्पेन होनी चाहिए।
अभी भी गलत है।
Yes sir, same.
गलत हो रहा है। लो जी। अच्छा, वो अगर दोनों मैंने वो केस अगर वो पहले वाले बना दिए होते तो क्या होता?
Violated Hund's
Violation
Violation हो जाता।
गुड गुड, बस यही बातें पूछनी थी आपसे और कोई खास बात नहीं है। अच्छा जी, अब मैं आपका चांस दे रहा हूं, अब सारा के सारा गेम आपके पास है। वन से लेकर सिक्स तक किसी बच्चे को रिवीजन कराना है?
नो सर।
एक बच्चा था जो, हाँ हाँ बोलो बोलो बोलो।
सर वहां पर हमने टू एस थ्री क्यों नहीं लिखा?
कहाँ बेटा?
सर टू एस टू के बाद टू पी टू आ गया, टू एस थ्री क्यों नहीं आया?
यही पूछा था सांची ने, और सांची को मैंने बताया था एक ऑर्बिटल में दो से ऊपर इलेक्ट्रॉन तो आते नहीं ना। एस की मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है?
Two electron.
अमृत, एस की मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है?
sir.
दो इलेक्ट्रॉन। तो जब आप एक एस में दो से ऊपर इलेक्ट्रॉन भर ही नहीं सकती हो तो how can we write the three?
यस सर।
S पे थ्री तो हम लगा ही नहीं सकते ना।
ओके सर।
फिर एक सेकंड रुकना बस, सबको चांस मिलेगा।
Yes, sir.
Maximum capacity of S subshell बोलो, एस ऑर्बिटल बोलो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्या है उसकी? टू है। और इसके लिए मैंने ऑलरेडी आपको समझाया था, ये राज़ी, मैंने फिर भी लिख दिया वापस इसको। जिसको नहीं समझ में आया वो बच्चा बात करो, बाकी चुप रहे।
मैं फिर कह रहा हूँ हेजिटेट मत करो, नुकसान तुम्हारा है।
सर
मुग्धा की टर्न है, बोलो बेटा।
थ्री एस क्यों नहीं लिखा?
थ्री एस कौन सा बेटा?
थ्री एस वन और थ्री एस टू ऐसे कर।
नहीं, पहले कल कल जो हमारा डिस्कशन हुआ था ना, पहले इलेक्ट्रॉन वन में जाएगा, ठीक है, यहाँ के बाद इलेक्ट्रॉन टू में जाएगा, स्पाइरल चलता है ऐसे, फिर टू पी जाएगा, देन थ्री एस जाएगा, फिर थ्री पी जाएगा, ऐसे चलता है ये, ऐसे चलता है ये, ऐसे चलता है ये, इस फॉर्म में चलता है।
Okay sir.
अब मैं इसको देखो रब कर रहा हूं, फिर समझा रहा हूं। पहले वन एस आएगा, वन एस भरने के बाद, वन एस भरने के बाद किसकी टर्न लगेगी? टू की लगेगी, To S.
Two S.
Two S
फिर इसके बाद टर्न लगेगी two P, Two P के बाद three S, Three S के बाद थ्री पी
Two P. Three S.
three P four
के बाद four S.
P four S.
Clear?
three
मैं फिर, हाँ जी,
Three D.
three D
हाँ बिल्कुल। अब मैं आपको लास्ट एंड फाइनल चांस में कह रहा हूं, जिन बच्चों को अभी भी समझ में नहीं आया वो दूसरों की परवाह ना करें, वो मेरे से बात करें।
सर
कार्बन के बाद।
प्रणव की टर्न है।
सर वो अ, इस कार्बन के आगे जो होगा उसमें टू पी थ्री लगेगा।
<laughs> तू फ्यूचर की बात क्यों कर रहा है? <laughs> फ्यूचर की बात करेंगे अगले पेज पे। <laughs> प्रणव वो क्वेश्चन नहीं पूछना, अभी यहां तक का पूछना जितना करवाया मैंने।
सर
यहाँ तक समझ आ गया।
हाँ हाँ, जिन बच्चों को समझ नहीं आया वो बात करें। ध्रुव की लाइन आ रही थी।
सर हमने अगर ब्रैकेट में लिखना हो तो सिर्फ नोबल गैस लिखेंगे?
हाँ हाँ, वो नोबेल गैस ही लिखनी है। जैसी जैसी नियोन आएगी ना तो मैं सोडियम में नियोन इंक्लूड कर लूंगा, और जब मैं आर्गन को कंप्लीट कर चुका हूंगा तो फिर मैं जैसे ही कैल्शियम और पोटेशियम लिखूंगा तो आर्गन लिखे पोटेशियम, वो तो ease to write the electron configuration है।
potassium
ईज टू राइट मतलब लिखने में आसान लगे और देखने में सुंदर लगे, और कोई चक्कर नहीं है।
Okay sir.
Last and final के बाद एक बार और लास्ट एंड फाइनल, जितने बच्चे क्लास में बैठे, एनीवन वांट टू आस्क, जल्दी से बात करो। चलो अब प्रणव की बात पूरी हो रही है। Next nitrogen is on seven number, ठीक है जी। यहां अभी भी हीलियम लिखा जा सकता है। ये वन एस टू है, फिर two S
two S
Two S two
two, two P three,
Two S two.
two P three
P three
two S two, two P three,
Two P three.
Two P three.
ठीक है। ये दोनों पेयर्ड, ये दोनों पेयर्ड, ये single single single, ठीक है।
ये single single
अगर कोई चाहेगा तो इनको अपोजिट भी अरेंज करते, हमें उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। Next oxygen is on eight number, one S two, two S two, two
One S two, two S
two S
P four.
two, P four.
Two P four.
P four.
How can we write in the orbitals?
Pairing start sir.
Pairing.
One two Three four ठीक है जी।
Pairing start.
Yes sir.
Now oxygen के बाद नंबर लगेगा फ्लोरीन का। One s two two s two two p five.
One S Two p five.
Two p five.
Last year आप पता है इनको कैसे लिखा करते थे? आप जैसे oxygen लिखते थे ना ऑक्सीजन, तो ये पहला शेल था, टू लिख देते थे, ये दूसरा शेल था सेवन, ये लिखते थे आप last year.
eight
Yes sir.
ठीक है ना। अब वो वॉश आउट हो गया है, अब उसकी जगह हम तुम अकेले शेल लिखते थे, अब हम सब शेल भी साथ में लिख रहे हैं। One s two, two s two p five. अब इनको बॉक्सेस में, ऑर्बिटल्स में अरेंज करना है। ठीक है भाई।
Yes sir.
Next number है नियोन का, it is on tenth number. One s two, two s two,
One S two, two S two, two
Two S two, two P six.
Two p six.
कौन कौन सो रहा है भाई, जल्दी से हाथ खड़े करो।
No one sir.
No one sir.
No one sir.
मुझे लग रहा है सांची सो रही है।
No sir.
नहीं, गुड। नेक्स्ट इलेवन नंबर पे सोडियम है जो कि मेटल है और हाईली रिएक्टिव मेटल है। तो अब जो एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा था, आप समझ गए करना क्या पड़ेगा। We can write the neon now, मतलब electron configuration लंबा ना जाए, ये तो कॉपी पेस्ट होएगा ना। जो मेरे साथ था यहाँ पे, अ, मुग्धा को बात सुननी है। पहले वन एस का टर्न लगा, मुग्धा फिर To S में एंटर किया, to S के बाद टू पी में एंटर किया, टू
Yes, sir. Yes,
अब थ्री एस।
के बाद थ्री एस में एंटर किया, अब थ्री के बाद हम यहाँ एंटर करेंगे ना। अभी टू पी फुल, अभी हमारी टर्न थ्री एस की है,
Three S.
Yes, sir.
Spiral चलना है बस ना। नियोन दस तक हो चुका है, now three S one. अब सिर्फ इसी को एक बॉक्स में लिख दो। Magnesium is on twelfth number, neon लिखा, क्लियर। अब एक छोटा सा होमवर्क मैं आपको दे दूं, इन सभी electron configuration को एक से लेकर तीस तक जो आज मैं कंप्लीट कर रहा हूं, क्लियर। हर स्टूडेंट ने तीन बार लिखकर इसकी फोटो मेरे व्हाट्सएप पे भेजनी है।
Okay sir.
Clear है?
Okay sir.
और टाइम रात को ग्यारह बजे तक, समझ गए?
Okay sir.
Okay sir.
Okay sir.
ग्यारह बजे तक सबकी इसकी, और जो काम नहीं भेजेगा मैं मैनेजमेंट को इन्फॉर्म करूंगा, वो आपके पेरेंट्स से बात करेंगे।
Okay sir.
ठीक है जी।
Okay sir.
तीन बार लिखना है बच्चे इसको, नहीं तो पीरियोडिक में दिक्कत आएगी फिर आपको। ये थ्री एस टू है जी, लो भाई। पिछला भी अगर नियोन का लिखना चाहते हो, your choice, आप कर सकते हो, ठीक है। Neon, sodium, magnesium, then after aluminium, it is on thirteen number. इतनी लेट कोई ज्वाइन किया, मैंने मीटिंग बंद नहीं कर रखी, वो ज्वाइन कर गया बंदा जो भी था।
Three S two three P one. पीछे जाना चाहते हो? थ्री एस दो से ऊपर इलेक्ट्रॉन तो भर नहीं सकते, तो ये मकान भी हाउसफुल हो गया, ये मूवी भी हाउसफुल चली गई। अब इस थ्री एस के बाद किसका नंबर लगेगा? Three P.
Three P.
आपको पता है थ्री पी के अंदर छह इलेक्ट्रॉन तक आप कॉन्टिन्यूअसली चलोगे, three P one, three P two, three P three, three P four. तो एक काम करें हम लोग, थोड़ा टाइम बचा लें। Aluminium, then silicon, phosphorus, सुन पा रहे हो, sulphur,
Sulphur,
Sulphur, chlorine, argon,
chlorine and Ar.
Argon,
argon.
potassium.
Potassium.
Potassium नहीं है, ओए पोटेशियम नहीं है,
Potassium.
Yes sir, five ही आएँगे।
ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
तो ये क्या चलेगा मैं आपको बता दूँ, एन थ्री एस टू तो सब में कॉमन है, अब रिस्पेक्टिवली चलेगा three P
Three P,
Three P two, three
two,
three P three, three P four, five, three P six.
P three, three P four, three P five, three P six.
Silicon, phosphorus, chlorine, Ar. ये थोड़ा सा टाइम सेव किया और कुछ नहीं है। अगर ना समझ में आओ तो अगले पेज पे लिख डालते।
Sir आ गया।
Yes समझ सर।
सर आ गया सर।
समझ आ गया।
चलो जी, चलो जी, अच्छी बात है, ये तो बहुत बढ़िया बात है, समझ में आना ही सबसे इंपॉर्टेंट बात है। लो जी, इसके बाद पोटेशियम, देन कैल्शियम, ये 19 नंबर, ये 20 नंबर। अब जब पोटेशियम और एक और नोबेल गैस कंप्लीट होगी हो तो हाँ जी,
आर्गन,
आर्गन।
उस नोबेल गैस को मेंशन कर दो जिससे तुम्हारा काम आसान हो जाए। अब मैं सभी बच्चों को फिर कह रहा हूं, थ्री एस के बाद थ्री पी वाला घर भी भर गया। Maximum number of electron can be
four S,
Four S.
accommodated by the P subshell 2006।
four S,
तो अब किसका नंबर लगेगा?
सिक्स,
फोर एस का।
फोर एस का।
Four S.
तो यहां फोर एस वन हुआ, कैल्शियम में जाकर ए आर लिखते हुए फोर एस टू हुआ, ये 18 हो गए, ये दो बीस हो गए, ये 18 हो गए, ये एक ऐड करके 19
फोर एस टू,
उन्नीस।
हो गए। समझ पा रहे हैं मेरी बात को? अब देखो कोई और भी एंटर।
Yes.
मैं नेक्स्ट डिस्कशन कर रहा हूं, अब 10 एलिमेंट है मेरे पास ना, उसमें अब स्कैंडियम शुरू हो रहा है। स्कैंडियम जिन बच्चों को याद नहीं हो इसको पांच चार बार लिख के देखना, और फिर भी याद ना हो पाए तो बोदर नहीं करना, पीरियोडिक टेबल में जाकर याद हो जाएंगे। और कोई भी कोड बोर्ड मेरी तरफ से रिकमेंडेड नहीं है, क्लियर? एलिमेंट के नाम ही याद करो, इनफ है। ओके, तो मैं इसकी तरफ लेके जा रहा हूं आपको वापस। अब थ्री पी के बाद फोर एस ये भी फुलफिल हो गया। अब किसका नंबर लगेगा?
Three D.
Three D.
three D,
Three D.
Three D.
और कल बच्चों ने क्वेश्चन पूछा फोर एस थ्री डी, तो एन प्लस एल रूल के अकॉर्डिंगली फोर एस का जो एनर्जी है वो फोर प्लस जीरो होने से कम है और ये थ्री प्लस टू होने से ज्यादा है। Clear?
ज्यादा है।
If N plus L is less, electron enters first, four S में पहले जाएगा, थ्री डी।
First
अब आपका सारा काम थ्री डी में संभल जाना है, क्योंकि डी की मैक्सिमम कैपेसिटी क्या है?
टेन, टेन इलेक्ट्रॉन,
डी सबशेल Max capacity
Ten electron.
Ten electrons.
Ten electrons.
ठीक है जी। मैक्सिमम कैपेसिटी ये बच्चों को अगर पता है तो मैं इसको रब कर दूँ यहाँ से?
Yes
sir.
चलो पीछे लिखा भी था मैंने वैसे। लो जी।
Yes.
A R लिखा जी, फोर एस टू लिखा जी, थ्री डी वन।
Three D one.
ठीक है, एक छोटी सी बात और समझ लो, अच्छा दिखने के लिए ना शेल वाइज लिखते हैं हम लोग, ये करेक्ट ऑर्डर है, ये करेक्ट ऑर्डर है, क्लियर।
Three D one.
और इसको लिखने का जो स्टाइल है, क्लियर, राइटिंग मेथड जो है वो आउटर को आउटर साइड में लिखते हैं। ये, ये, आप, ये आपको लिखने का तरीका है, ठीक है ना। ये आपके पास राइटिंग का मेथड है। इसको electron configuration को अगर किसी ने लिखना हो तो शेल टू शेल ही लिखेगा, लेकिन सबको ये बात पता होनी चाहिए इलेक्ट्रॉन पहले एंटर कहां किया है,
फोर एस टू में।
Four S two.
ठीक है जी। स्कैंडियम के बाद टाइटेनियम, It is on
में। इसको कैल-, कैल्शियम भी लिख सकते हैं ना, कैल्शियम फोर एस टू।
नहीं लिख सकते, बिल्कुल नहीं लिख सकते। आपको भी Noble gas, exactly.
Because calcium is not a noble gas.
Okay sir.
ठीक है ना। तो ए आर लिखा जी, उसके बाद फोर एस टू लिखा जी, फिर थ्री डी टू लिख दिया, उसके बाद स्कैंडियम वेनेडियम 23 लिखा, वेनेडियम ए आर लिखा जी, आगे मैं भूल गया क्या लिखना था,
थ्री
मैंगनीज।
Four
Three
Four S
Four S.
Three D.
ठीक है, लिखने का तरीका, हाँ बोलो बोलो।
राइटिंग मेथड वाला दोबारा बता दो कि ये पीछे
अर्शनूर, एक सेकंड, अर्शनूर की बात सुनते हैं पहले।
नहीं ठीक है सर, मैं कंफ्यूज
क्या करिए अर्शनूर?
और सर मेरे को कुछ कंफ्यूजन हो गया था। अब आप बताइए।
चलो एक आवाज और आ रही थी, कौन किसकी थी?
यस सर, अभी आपने वो राइटिंग मेथड वाला बताया, वो दोबारा बता दो।
लो जी, ये हो गया सब कुछ डिलीट। मैं स्कैंडियम का electron configuration लिख रहा हूं, ये 21 नंबर पे है, ठीक होगी बात। ए आर मैंने लिखना ही लिखना है, और जो पीछे मेरे पास रूल था उससे इलेक्ट्रॉन एस में एंटर कर चुका है, ये फर्स्ट हो गया। ये मेरे पास correct order to fill the electron है।
Yes sir.
ठीक है जी, एनर्जी का ऑर्डर है ये। लेकिन हम ना लिखने का जो तरीका है, जो इसका रिटर्न मेथड है, जिससे इसको लिखने में ठीक लगेगा, वो है शेल वाइज लिखो, according to shell, according to increasing shell. वही हमारे बोलने का तरीका। सहज एक सेकंड रुकना बेटा, एक सेकंड रुकना, मेरे को ये लिखने तो पूरा एक बार ना। ए आर लिखा जी, थ्री डी लिखा, अगर आप इसमें भी इंटरेस्टेड नहीं हो तो पूरा लिखता हूं, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D one, four S two. तो गुरलीन पता है क्या किया, first shell, second shell, third shell, fourth shell. तो लिखने का जो तरीका है वो according to increasing value of shell है। पहला shell, दूसरा शेल, दूसरा शेल, तीसरा शेल, तीसरा शेल, तीसरा शेल, चौथा shell.
But Okay sir.
Shell wise. सहज की टर्न आ गई।
यस सर सर मैंने ये पूछना था कि हम ज्यादा प्रेफर किसको करेंगे? जैसे अगर ऑप्शन
नहीं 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 प्रेफरेंस का कोई मतलब ही नहीं बनता बच्चे यहाँ पर। प्रेफरेंस का मतलब ही नहीं बनता। कोई आपसे पूछेगा ही नहीं कि प्रेफरेंस के अकॉर्डिंगली हम ऑलवेज इजीएस्ट वे से लिखते हैं। कौन सा वाला जो मैंने लिखा है रिटर्न मेथड तो रिटर्न मेथड मतलब जो लिखने का तरीका होगा तो ऐसे लिखोगे। दिमाग कहेगा पहले इलेक्ट्रॉन किसमें एंटर किया है? एस में। अगर मेरे से कोई क्वेश्चन पूछता है कि फ़र्स्ट इलेक्ट्रॉन डी में एंटर किया या एस में, अब लोग डी एस डी एस फिर नाम बताओ। Four S three D four S three D four S में।
four S में।
Four S three
तो सहज ये क्वेश्चन ठीक नहीं था मतलब इस इस टाइप के क्वेश्चन को हम प्रेफरेंस ही नहीं देंगे कभी भी।
ओके सर
लिखने का अपना तरीका है तो इसलिए उसको लिखते ही हैं। मतलब कभी अगर आपको बोर्ड पे मान लो आप क्लास में बैठी हो आपके स्कूल के टीचर ने आपको बुलाया हाँ भी सहज आओ जल्दी से अब electron configuration of the scandium लिख डालो cut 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 one S two two S two two P six three S two three P six three D one four S two ये लिखकर आ जाओगी आपका टीचर आपको कुछ नहीं बोलेगा और आप आके अपनी बेंच पे वापस बैठ जाओगी।
ओके सर
और फिर आपको बुला ले एक बार सहज वापस खड़ी हो जाओ आप बोलो हाँ जी अब क्या प्रॉब्लम है? वो बोलेंगे इलेक्ट्रॉन पहले एंटर किसमें किया? फोर एस में या थ्री डी में? तो आप बोलोगे पहले फोर एस में गया।
फोर एस में।
वो आपसे पूछेंगे रूल कौन सा लगा? तो आप बोलोगे एन प्लस रूल लगा। तो हर बात का जवाब आना चाहिए हम लोगों को बस।
ओके सर
स्कैंडियम के बाद टाइटेनियम की टर्न है 22 ठीक है जी? ये ए आर लिखा four S two three D one ये भरने का तरीका है। लिखने का तरीका ए आर कर दिया गया है। Three D two four S two ठीक है जी।
four S
टाइटेनियम के बाद स्कैंडियम के बाद vanadium twenty three A R लिख दिया जी।
vanadium
Four S two three D three लिख दिया।
Three D
A R लिख दिया गया है। Three D
three D three four S two
ठीक है। मेरे से कोई बोलेगा अगर आप इसको बॉक्स में भर कर आओ तो थ्री डी के अंदर तीन बॉक्स है।
No sir five
no sir पाँच।
five चलो कितनी देर बाद आपके दिमाग की बत्ती जगी? <laughs> कितनी देर बाद नहीं बत्ती जगी आपके दिमाग की?
माइक ऑफ़ था
फाइव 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 ठीक है।
फाइव
लो जी ये मैंने तीन इलेक्ट्रॉन भर दिए हैं बात खत्म हो गई।
नो सर गलत भरे
ये गलत है सर।
नो सर भरे हैं आपने
हाँ जी।
यार गलत भर दिए।
पहले
अब ठीक है।
यस
ये भी गलत ये
नहीं सर अभी भी गलत
नो सर अभी भी गलत है।
भी गलत है सर।
इसका मतलब
इन सेम होगा सर।
क्लॉकवाइज ये
इसका मतलब मैं बूढ़ा हो गया मैं मेरी मेमोरी चली गई तुम्हारे कहने का मतलब है।
सेम होगा।
ये लो जी अब ठीक है?
तो नहीं आप हमारी मेमोरी
नो सर ठीक रहता है अभी।
हाँ, ठीक
सही है।
चलो जी अच्छी बात है ये तो। वन हो गया टू हो गया थ्री हो गया और ये डन
गलत भरा है सर।
तो उसमें सर थर्ड गलत
गलत है।
गलत भर दिया। यार ये
सर क्लॉकवाइज
अभी भी गलत भरा है।
सर हर्ट से बुरा मान गया।
ये लो जी। <laughs> ये लो जी।
सर अभी
सर अभी भी गलत है।
चलो अब तो हंस समझ में आ गया होगा।
Yes
Yes sir.
Yes
Yes sir.
चलो जी, टाइटेनियम, वेनेडियम, उसके बाद मैं मूव करता हूं किस तरफ, क्रोमियम। क्रोमियम हमारा स्टार है, हीरो है हमारा क्रोमियम। क्रोमियम हीरो क्यों है?
एक्सेप्शन।
हाँ, ये एक्सेप्शनल केस है। आपको इस टेस्ट तक सिर्फ तीन एक्सेप्शनल केस सीखने हैं। Number one chromium, number two copper and number three copper के नीचे पड़ा हुआ सिल्वर।
Copper.
बस मेरी बुक के अंदर टोटल मुझे अप्रोक्सीमेट 12-15 एक्सेप्शनल केस दे रखे हैं, आपको बारहवीं में जाकर सीखने हैं। अभी एक्सेप्शनल सिर्फ तीन सीखने हैं। इस सीरीज का क्रोमियम 24 नंबर पे, 29 का कॉपर और कॉपर के नीचे पड़ा 47 वाला सिल्वर। बस क्रोमियम जो एक्सपेक्टेड है, जो एक्सपेक्टेड है वो क्या है जी, आपने ए आर लिखा जो एक्सपेक्टेड है, ठीक है, three D Four S two, ये
S two.
Excuse me sir.
बीस हो गए। एक सेकंड बेटा, एक सेकंड, एक सेकंड, एक second,
Three D four and four S two.
Three D four, four
हाँ
Three D four.
S two.
बोलना बच्चे, कौन बोल रहा है?
Sir meeting unlock कर दो, अंशिता दूसरे डिवाइस से ऐड हो रही है।
नहीं बच्चे तो पूरे ही हैं इसमें, अब कहां से और नया बच्चा आ गया?
Sir Anshita.
अच्छा अनलॉक होगी बेटा।
Okay sir, thank you.
Okay Siddharth ने भी मुझे फोन किया था ना, मैं एक्चुअल में मोबाइल पढ़ाते हुए मेरे को नजर नहीं जाती ना फोन पे। अंशिता का मैसेज आया हुआ है एक्चुअल में। सिद्धार्थ आ गया क्लास में?
Yes sir.
Okay, तूने पहली क्लास नहीं लगाई थी पुत्र?
No sir.
गड़बड़ करते हो यार तुम लोग ना।
कनेक्शन नहीं था सर उसे।
चलो कोई नहीं, मेरे से ना मैं नोट्स भेज दूंगा तेरे को ना, और कुछ सीखना हो तो शाम को फोन मार लेना मेरे को, छह बजे के आसपास ना।
Okay sir.
हाँ जी, chromium expected A R three D four four S two है, but real configuration, actual configuration इसका क्या है? ये एक्सपेक्टेड था जो गलत है, टोटली रॉन्ग है। हम इसकी वजह भी जान लेंगे, ठीक है जी। और अब एक्चुअल क्या है? ए आर हो गया, थ्री डी फाइव हो गया, फोर एस वन हो गया। ये इसका एक्चुअल configuration है और एक्चुअल भी है, और इसी को हम क्या बोलते हैं? It is exceptional configuration. देखो कितना स्मूथ चल रहा था, एक से लेकर 23 तक बिल्कुल स्मूथ, जो जहां जाना चाहिए वहीं गया है। एंड में आकर यहाँ गड़बड़ हो गई है। इस गड़बड़ का रीजन जानना है तो वो क्या है? सुनो बच्चे,
Yes sir, जान।
Yes sir.
अभी बताते हैं जी। डी सबशेल का मैक्सिमम कैपेसिटी क्या है?
Ten.
Ten sir.
Ten sir.
बिल्कुल जी बिल्कुल, डी सबशेल की मैक्सिमम कैपेसिटी क्या है? वो आपके पास है 10, ठीक है जी। डी सबशेल की मैक्सिमम कैपेसिटी है 10 इलेक्ट्रॉन्स। अब जो बात कह रहा हूं उसको ध्यान से सुनना। अगर कभी भी आपके पास हाफ फील्ड, अगर कभी भी आपके पास हाफ फील्ड, एक सेकंड बेटा बोलो अंशिता।
सर मैंने यही कहना था कि मेरा डिस्कनेक्ट हो गया था, थोड़ा सा रिवाइज करवा दोगे ट्वेंटी वन से?
इसको, हाँ इसको कंप्लीट करके, कंप्लीट करके, Complete करके ना, नहीं तो फिर मेरा ना सिलेबस रह जाएगा बच्चे ना।
ओके sir.
हम कंप्लीट करके, क्योंकि मेरे पास कल डाउट डे है और मैं चाहता हूँ ना डाउट डे में आपका ना, अ, जो आठवां सेक्शन पूरा और नौवां सेक्शन पूरा हो जाए।
Okay sir.
पाँच चार क्वेश्चन बचते हैं वो बोदर नहीं है, परसों कर लेंगे।
Okay sir.
Clear है? दो क्लासें इसके बाद हमारे पास ना, जैसे कल तीन तारीख हो जाएगी, चार पांच है ना, अ, टेस्ट कब है?
सेवन को।
हाँ तो छह को छुट्टी और सात को टेस्ट। तो मैं चाहता हूँ हमारे पास ना कल के बाद बहुत कम काम हो। हाफ फील्ड, फुल फील्ड, जो भी आपके पास ऑर्बिटल्स होंगे वो हाईली स्टेबल होने वाले हैं। हाईली स्टेबल होने के पीछे वजह क्या है, ये बड़ी काम आएगी अगले चैप्टर में बात। Half filled, full filled orbitals high stable है, वजह क्या है? पहली वजह सिमेट्री है, और दूसरी वजह जिसको हम बोलते हैं एक्सचेंज एनर्जी। जितना एक्सचेंज एनर्जी बढ़ेगा, ये क्या चीज है, थोड़ा सा दस मिनट तक अपने दिमाग को ज्यादा लगाना और मुंह को बंद रखना दस मिनट तक अगले। एक्सचेंज एनर्जी, एक्सचेंज एनर्जी जितनी ज्यादा होएगी स्टेबिलिटी उतनी बढ़ेगी, और स्टेबिलिटी जितनी बढ़ेगी वो कॉन्फ़िगरेशन कोई भी एटम इजीली एक्सेप्ट कर लेगा। तो थोड़ा सा टिक कर मेरे साथ में सीखना कि एक्सचेंज एनर्जी क्या है। Exchange energy, energy released during the exchange of electrons, energy released during the exchange of electrons. Exchange कैसे एक्सचेंज, थोड़ा टिक कर सुन लेते हैं। उसके पहले नंबर ऑफ एक्सचेंज निकालना हो तो आपको एक फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। आपने ये फॉर्मूला पहले भी पढ़ा हुआ है मेरे साथ में, N N minus one by two, clear है? और ये जो एन है ये इलेक्ट्रॉन्स विद सेम स्पिन है, ये वो इलेक्ट्रॉन्स हैं जिनका स्पिन ईदर क्लॉक और एंटी क्लॉक। लो जी थोड़ा सा टिक कर मेरे साथ में रहो। मैंने डी वन लिखा, इसके कहते हैं एक्सचेंज गिनो। अब एक बात करूँगा मैं आपसे, देखना, आपने एक शोरूम पे गए, ठीक है, वहाँ से आपने ना कुछ भी लिया, एक कोई एक आ, कुछ भी आ, जो आपको पसंद आया, मान लो आप आ, किसी जूते के शोरूम पे चले गए, नाइकी वाले शोरूम पे चले गए, वहाँ आपको नाइकी के जूता का शर्ट पसंद आ गया, पेयर पसंद आ गया, आपने ले लिया। आपने उससे कहा भाई ये पेयर लेके जा रहा हूँ, मान लो मान लो मान लो मेरे घर पे पसंद नहीं आता मेरे भाई को, मेरी बहन को, पापा को, मम्मी को, तो मैं एक्सचेंज कर सकता हूँ। और सामने वाला सेल्समैन बोलता है भाई एक ही है, एक ही पीस है, आप एक्सचेंज नहीं कर सकते हो, आपको लेके जाना है आप लेकर जाओ, आपको नहीं लेके जाना तो आप यहाँ रख जाओ। आपने कहा एक्सचेंज नहीं होएगा, उसने कहा जब आपको सेम आर्टिकल चाहिए, दूसरे कलर में चाहिए, मेरे पास है ही नहीं, मेरे पास इस का एक ही आर्टिकल है जो आप लेके जा रहे हो, तो एक्सचेंज की पॉसिबिलिटी कितनी है?
Zero.
Zero.
Zero zero zero.
Zero.
Exchange energy one, one minus one zero. Exchange energy बढ़ेगी, स्टेबिलिटी बढ़ेगी, तो D1 में एक्सचेंज के कोई चांस नहीं है, D1 में एक्सचेंज के चांस नहीं है। चलो जी, अब मैं अगले पेज पर D2 लिख रहा हूं, पेज पे मैं D2 लिख रहा हूं। कोई बच्चा बताएगा कितने एक्सचेंज पॉसिबल है?
One.
Sir
One.
One sir.
One ना, फॉर्मूले से भी होएगा, नन या वन?
One.
None.
One sir.
One, ठीक है, तो आप यहाँ टू लिख रहे हो, टू माइनस वन लिख रहे हो, by two लिख रहे हो, तो एक एक्सचेंज है।
One. Minus one upon
बात भी ठीक है। वही सेल्समैन ने कहा भी हाँ आप सर क्या करो, एक जूता तो आप ये ले जा रहे हो, इसमें कलर थोड़ा सा ब्लू सा पड़ा हुआ जो आप लेके जा रहे हो, आपका एक्सचेंज की पॉसिबिलिटी बनती है, तो आपको लगता है थोड़ी स्टेबिलिटी आ गई यार, आज शादी में ये वाले जूते पहन के जाएँगे, कल दूसरे वाले पहन के जाएँगे, मतलब दो एक्सचेंज पॉसिबल है, एक एक्सचेंज पॉसिबल है, ठीक है। अब डी थ्री की बात हो रही है। अब आपने एक शर्ट खरीदी एक शोरूम से जाकर, ठीक है, आपने उससे पूछा एक्सचेंज पॉसिबल है, उसने कहा भाई साहब इस आर्टिकल में आपके पास तीन कलर पड़े हुए हैं, रेड ब्लू ग्रीन, अब चेक आप आकर एक्सचेंज सकते हो, तो one with two, one with three, एक दो के साथ, एक तीन के साथ, दो तीन के साथ, एक्सचेंजिंग पॉसिबिलिटी है, total तीन Possibility है ना
Three. Yes sir.
Three.
Exchange की।
Yes sir.
Yes sir.
और ये तामझाम करने से हम सीधे फॉर्मूले से निकाल लें, इतना तामझाम करना है कि ये possibility one with two, one with three, एक परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन आप नहीं कर पाए तो आप फंस जाओगे।
Yes sir.
इससे अच्छा फॉर्मूला लगा दो, three electrons with same spin by two, three into two by two, how many exchange are possible?
Three. Three.
Three.
Three.
तो स्टेबिलिटी बढ़ती जा रही है ना दिमाग की, कि यार आज ये वाली शर्ट पहन जाएँगे, दूसरे दिन बदल के लिए आएँगे वो शर्ट पहन जाएँगे, तीसरे दिन तीसरी शर्ट पहन जाएँगे बदल के, है ना मजे वाली बात।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
तीन शादियाँ अटेंड होगी एक पैसा लगाकर। हाँ बोलो भी किसको परेशानी हो रही है?
बोल दो बोल दो बेटा जल्दी से।
सर अगर ऑपोजिट स्पिन होता तो?
अपोजिट कैसे होता? अभी आएगा अपोजिट की बात करेंगे। अपोजिट तीन में तो हो ही नहीं सकता पुत्र जी।
यस सर तीन में तो नहीं
है ना वही कह रहा हूँ। अब आप मुझे जल्दी से बता दो how many exchange are possible?
Six.
Six.
और जैसे D5 करूँगा how many exchange will be possible?
Six. Ten.
Ten या टन?
टेन।
टेन.
चलो मुझे लगा टन। ठीक है जी अब सुनो अब थोड़ा सा पीछे चलते हैं। D4 जब कॉन्फ़िगरेशन है तो नंबर ऑफ एक्सचेंज कितने हैं जी? छह। और D5 में नंबर ऑफ एक्सचेंज कितने हैं? टेन। तो D4 D5 में कन्वर्ट हो गया, D4 D5 में चेंज हो गया, हुआ कुछ नहीं, बस टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन उतना ही है। 4s2 का एक इलेक्ट्रॉन D5 करके ट्रांसफर हुआ है, इससे इसकी स्टेबिलिटी बढ़ गई। और इसको मैं ऐसे बोल रहा हूं, reason number one, D subshell accommodate 10 electron, done. If half filled 5, full filled 10, highly stable. Why these are highly stable? Symmetrical as well as exchange energy. How the exchange energy increases stability. आपने कहा जी अगर मेरे पास कॉन्फ़िगरेशन D4 है तो एक्सचेंज आर पॉसिबल 6। और एक बात जो मैंने लिखी थी उस पर आपका ध्यान शायद नहीं गया, मैं उसको ब्लू पेन से अंडरलाइन कर रहा हूं, रिलीज्ड। इसमें क्या खास बात है? इसी में तो खास बात है भाई, जब एनर्जी रिलीज होएगी, जब भी एनर्जी रिलीज होएगी। अच्छा बताओ डेड बॉडी की एनर्जी कितनी?
जीरो।
तो आपने देखा कभी डेड बॉडी को चलते हुए?
No sir.
No sir.
और चलने लग जाए तो?
सर हम
सारे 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 भाग जाएंगे वहां से, नहीं?
वो शायद हमारा आखिरी दिन हो।
हाँ वही कह रहा हूँ ना, <laughs> उसका भी और आपका भी। तो उसका तो था ही बेचारे का, एक दो दिन पहले ही हो गया होगा। तो यही कह रहा हूँ, जिसकी <laughs> एनर्जी रिलीज हो गई, जिसकी एनर्जी रिलीज हो गई, जिसकी एनर्जी रिलीज हो गई, वहां स्टेबिलिटी बढ़ती है। तो भाई जिसमें छह एक्सचेंज है और एक में दस एक्सचेंज हो रहे हैं, तो in which case the stability is more? Answer is simple, Ten exchange.
Ten exchange.
That's why अब कोई आपसे पूछेगा why the chromium is exceptional, why the configuration of uh, chromium is not 3d4 4s2, it is 3d5 4s1, what is the exact reason behind it? तो अगर आपको एग्जैक्ट रीजन बोलना है तो आप बोल दो 3d5 is half filled, it is more symmetrical, so stable. उसने कहा नहीं नहीं एग्जैक्ट रीजन, तो आप फिर उसको एग्जैक्ट रीजन समझा के आओगे, due to 3d5 more number of exchange are possible, due to more number of exchange, due to more number of exchange releasing energy is more, और जितनी एनर्जी रिलीज होएगी उतनी स्टेबिलिटी बढ़ेगी। सिंपल।
सर
बोलो जी।
डी थ्री और में भी फिर
सर ये
एक बार प्रणव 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 पूरी बात करना।
एक्सचेंज रेट डी थ्री और डी फोर में भी एक्सचेंज रेट का डिफरेंस है।
नहीं बच्चे, एक बात सुनो, एक बात सुनो, एक बात सुनो, मेरी बात सुनना। यहाँ मैं थोड़ा सा एक बात करूँगा, उसको सुनना। मेरा मतलब फिक्स आंसर है जो मैं पिछले कई सालों से हर साल कम से कम छह बार देता हूँ, क्लियर? क्योंकि मैक्सिमम एक साल में एक छह बैच पढ़ाते हैं हम एक दिन के अंदर ना, तो छह बार मैंने बात बोल दी है, चाहे वो ग्यारहवीं हो चाहे बारहवीं हो चाहे वो बारहवीं पास बच्चा हो, हम सबको ये बात बोलता हूँ। ये तुम्हारे वाला क्वेश्चन हर एक पूछता है। कॉन्फ़िगरेशन हमें स्पेक्ट्रम में दिखे हैं, हमने उसको एक्सप्लेन किया है। क्रोमियम का electron configuration इस दुनिया में किसी टीचर ने बनाया नहीं है प्रणव, ये कॉन्फ़िगरेशन हमने बनाया नहीं है, हमने बने हुए को एक्सप्लेन किया है। ये कॉन्फ़िगरेशन जहां जहां बदला वो वोलेशन ऑफ रूल हुआ, वो वोलेशन ऑफ रूल हुआ, एस की जगह डी में चला गया, हुआ ना रूल का वोलेशन, जाना तो एस में चाहिए, एन प्लस एल रूल का वोलेशन हो गया, तभी उसको एक्सेप्शन। मेरे से कोई पूछ रहा है why it is exceptional, तो मैं बोलूंगा एस में जाना चाहिए, डी में जा रहा है, हो गया एक्सेप्शनल। और ये कॉन्फ़िगरेशन मुझे स्पेक्ट्रोस्कोप में दिखा और मैंने उसको एक्सप्लेन किया, ये कॉन्फ़िगरेशन मैनमेड नहीं है प्रणव। तो किसी जगह आप अपनी तरफ से कोई भी चेंज करने वाले नहीं हो, ये ध्यान रख लेना। अब ये कोई क्वेश्चन, एक प्रणव, प्रणव, प्रणव बोल रहा था, कोई और बोल रहा था?
सर सिमेट्री से क्या?
नहीं था सर।
हाँ बोलो, वापस बोलो।
सर मैं तो ये कह रहा था कि डी थ्री और डी फोर यानी कि डी फोर में भी एक्सचेंज रेट ज़्यादा होगा डी थ्री से, तो फिर उधर क्यों नहीं एक्सप्रेशन?
वही कह रहा हूं ना, वही कह रहा हूं ना, ये कॉन्फ़िगरेशन हाफ और फुल फील्ड की बात चल रही है ना। जो D5 है, D3 थोड़ी हाफ फील्ड है, D4 थोड़ी हाफ फील्ड है। हमेशा एक Stability का मार्क आएगा, स्टेबिलिटी का एक पूरा के पूरा एक माइलस्टोन आएगा।
Yes sir.
वो स्टेबिलिटी के माइलस्टोन हर सबशेल के लिए दो होते हैं। जैसे P है तुम्हारे पास P3 P6, D है तुम्हारे पास D5 D10, और जैसे तुम F पे जाओगे F7 F14, ये दो लैंडमार्क होते हैं जहां रुकना होता है, सोचना होता है, स्टेबिलिटी है। इवन एक बात और बताऊं, मान लो किसी का हाफ फील्ड हो गया, छठा इलेक्ट्रॉन इंट्रोड्यूस करवाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा डी के अंदर। अगर किसी का कॉन्फ़िगरेशन हाफ फील्ड हो गया है, उसमें अगला इलेक्ट्रॉन एंटर करवाओगे ना, it's very difficult task, क्योंकि वो अपोज करेगा सिमेट्री।
Because वो स्टेबल है इसलिए।
हाँ, स्टेबल स्ट्रक्चर ऑलवेज अपोजेज, क्योंकि उसके बाद वो अनस्टेबल हो जाएगा ना D6 में जाकर। तो इसीलिए प्रणव के पहले क्वेश्चन का आंसर कि ये कॉन्फ़िगरेशन बनाए हुए नहीं है, ये कॉन्फ़िगरेशन हमने रीड किए हैं, उनको एक्सप्लेन कर रहे हैं, और 30 तक दो एक्सेप्शनल है बस, बाकी तो नॉर्मल है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं भाई मैं, आयुष को जल्दी से क्वेश्चन पूछना है। Ayush fast, Ayush fast,
sir वो फोर एस टू को क्यों छोड़ना?
वापस बोलना।
Sir like four S two में सर वो ज्यादा स्टेबल नहीं होगा as compare to three D five?
Four S में तो अगर रूल के अकॉर्डिंगली देखो तो न्यूक्लियस से दूर चला गया ना, तुम्हारी बात बिल्कुल ठीक है ना, मैं तो कुछ कह ही नहीं रहा ना ऐसा। मैं तो कह रहा हूं कि जब 30 कॉन्फ़िगरेशन पढ़े उनमें से दो में गड़बड़ हुई तो उसको तो हम एक्सेप्शन कह रहे हैं ना, एक्सेप्शन को एक्सप्लेन कर रहे हैं कि वो स्टेबल क्यों हुआ, ऐसा कॉन्फ़िगरेशन अपीयर क्यों हुआ।
अट्ठाईस में तो स्टेबल था ही ना, तीस में से अट्ठाईस में तो स्टेबल था ही ना।
यस।
यहाँ कॉन्फ़िगरेशन क्यों बदला, दैट एक्सप्लेनेशन दिया ऑन द बिहाफ, नहीं तो मुझे एक्सचेंज एनर्जी की नीड ही ना पड़ती। मेरा काम चल ही रहा था कि फोर एस के अंदर एनर्जी कम है, उसमें स्टेबल है, मेरा काम चल ही रहा था। एक्सेप्शन को एक्सप्लेन कर रहे हैं हम लोग। आस्था का क्वेश्चन
सर सिमिट
सर जो आपने लाइन बोली थी ना थ्री थ्री डी फाइव के एक्सप्लेन किया था, वो लाइन रिपीट कर दो।
मैं भी करता हूँ, एक, एक दो क्वेश्चन और ले लूँ। हाँ बोलना बच्चे।
ओके सर।
सर सिमेट्री का क्या रिलेशन हुआ स्टेबिलिटी के साथ?
सिमेट्री का रिलेशन हुआ ना, अगर कोई सिमेट्रिकल है तो स्टेबिलिटी ज्यादा होएगी, क्योंकि ये सारे डीजनरेट हो गए। और मान ले साहिल ऐसा कुछ सीन बन गया तो ये तो अब ये वाले से इन तीन चारों की एनर्जी डिफर हो जाएगी, तो ये अनसिमेट्रिकल एनर्जी डिफरेंट होगी इनकी। जितना सिमेट्रिकल उतनी एनर्जी इक्वल लेवल पे, उतना स्टेबिलिटी। तो तुम्हारे वर्ड का सीधा सीधा आंसर दे दूँ, symmetry directly to stability.
Okay sir.
Symmetry बढ़ेगी स्टेबिलिटी बढ़ेगी। इसीलिए D5 D10 P3 P6 oppose करते हैं इलेक्ट्रॉन की एंट्री का। हाँ भाई,
ओके सर।
कहां तक पहुंच गए थे हम लोग? यहां तक है ना। तो इसमें लाइन क्या थी एग्जैक्टली, मैं उस लाइन को रिपीट करूं, कुछ लाइनों के वर्ड्स याद आ रहे क्या थे जो मैंने लिखवाने थे?
Yes sir.
एक बच्चा बोल, आस्था बोल रही थी ना,
Yes.
कुछ वर्ड्स याद आ रहे हैं उसके?
May I?
बोलो बोलो।
Sir, I guess it was uh, due to 3d5, there will be more exchange, energy exchange, and hence.
हाँ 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 हाँ, ऐसा लिख लो, clear. In case of, in case of more number of exchange, for example D5, D10 in half and full filled orbitals, in half and full filled orbitals, stability will be increases due to, due to release of energy. और जितनी एनर्जी रिलीज होएगी, जितनी एनर्जी रिलीज होएगी, जितनी एनर्जी रिलीज होएगी, स्टेबिलिटी उतनी बढ़ती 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 चली जाएगी। तो why the D5, why the chromium is exceptional? बड़ा सिंपल दो वर्ड्स में आंसर देके, तो इतना बोल दोगे खट से आपकी बात को आपका टीचर मान लेगा। आप बोल दोगे एक्सचेंज एनर्जी, टीचर कहेगा ओके तुम्हें इंफॉर्मेशन है, बात खत्म करो।
Okay sir.
Okay sir, thank you sir.
Okay बच्चे, अब मैं इसके बाद 25 पे चलूं, 24 को फाइनली एक बार फिर लिख दे। मैं 24 का configuration भूल गया भाई। अ, ह, ह, कौन बताएगा? अमृत बताना, 24 का configuration बताना Amrit.
Three D five.
A R लिखा, अमृत सो गई क्या?
A R.
Three D
Three D five, four S one.
Three D five Four S one.
Four S one.
ठीक है, ये अब एक्चुअल है। क्रोमियम के बाद नंबर मैग्नीज का लगने वाला है। ए आर को तो कोई छेड़खानी करेगा ही नहीं, जिसमें इलेक्ट्रॉन जाना चाहिए वहीं भरेगा। आप वो कौन है आपका रूल के अकॉर्डिंगली, एज पर रूल। अच्छा रूल कौन सा? एज पर रूल, रूल कौन सा? As per rule.
Shell wise हमने।
L rule.
N plus L rule.
मेरे को याद करवा दिया करो यार, मैं भूल भाल जाता हूँ ना। यहाँ मैंने पूछा एज पर रूल, तो कौन सा rule? N plus L rule. अच्छा इन दोनों configuration में किसी को परेशानी?
No sir.
No sir.
No sir.
कितने बच्चे नींद में हैं? जल्दी से हाथ खड़े करो।
No sir.
कोई भी नहीं है।
नहीं सर।
कोई नहीं।
No sir.
चलो, Chromium manganese iron, इसमें मेरी हेल्प करनी है।
No sir.
अमृत बोल नहीं रही, पता नहीं कहाँ चली गई।
सर।
हाँ अमृत बोलना, इसका ये configuration लिखना है बेटा।
Sir three D five four S two.
hmm Four S two तो हो गया, ठीक है।
Three D six.
Three D six.
Three D six
Three D six four S two.
चलो मैं अ, अब एक दो बच्चों से बात कर लूं तो अंशिता क्लास में हो?
Yes sir.
Anshita three D six four S two को बॉक्स में भरना है, भरवाना?
सर क्लॉकवाइज भरना है।
हाँ हाँ ऐसे कर सकते हो, जनरल रूल। ये ठीक है? Is it correct और इनकरेक्ट?
Sir correct.
चलो इसके बाद का नंबर आयरन के बाद मैं नाम भूल गया, कौन आता है?
Cobalt.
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 Iron cobalt nickel copper zinc. ठीक है भाई।
Yes sir.
इसके बाद तो आसान ही है, बस एक गड़बड़ करेगा वो तुम्हारा कॉपर है। ठीक हो गया, और एक्सप्लेनेशन वही पुराने वाला है। ठीक है,
मतलब इसमें सर थ्री डी टेन हो जाएँगे।
हाँ जी हाँ जी
four S one.
Sir three D ten four S one होगा।
D ten four S one.
हाँ हाँ, ये एक्सपेक्टेड था जो कि गलत है, और रीजन same है।
Three D ten four S one.
ठीक है जी, ए आर लिख दिया गया है।
Three D ten four S one.
Written
Four S one.
should be highlighted, should be star, clear, should be written as exceptional case. Reason वही पुरानी स्टोरी क्या?
Energy exchange.
हाँ जी, energy of The exchange,
Energy Change.
Exchange energy.
ठीक है, आपको एक्सचेंज एनर्जी। अवनी का क्वेश्चन आ रहा है, जल्दी जल्दी।
सर ये जो एक्सेप्शन है ये क्रोमियम और कॉपर के साथ ही क्यों हुआ, ऊपर नीचे वाले एक एलिमेंट के साथ क्यों नहीं हुआ?
नहीं, फिर वही बात, सेम बात, सेम बात, क्योंकि जैसे ही मैं 9 के आसपास, एक तो अवनी देखो, अवनी देखो, इसमें ना तुम्हें एक माइन्यूट ऑब्जर्वेशन आएगी। जैसे तुम डी फोर के आसपास पहुँचती हो ना, तो डी फाइव हाफ फील्ड का लैंडमार्क है, बिल्कुल पड़ोस वाला। जो तुम डी नाइन पे पहुँचती हो ना, डी टेन पे लैंडमार्क है, बिल्कुल पड़ोस वाला। तो यहाँ गड़बड़ इसी वजह से। एक बात और बताऊँ अवनी तुम्हें, पहले मैं कंप्लीट कर दूँ जिंक को। एक छोटी सी बात का एक्सप्लेनेशन तो मैंने तुम्हें दिया, एक और बात पूरी करता हूँ। जिंक पहले लिख दूँ पूरा। जिंक कैसे लिखेंगे भाई कोई बताओ?
A R three D ten four S two.
A R Four S two.
मेरे को लग रहा है ये ना कर देना चाहिए ऐसे थ्री डी इलेवन।
नहीं सर, ज्यादा
No sir, sir ten ही होते हैं डी में।
No sir, हो ही नहीं सकते। इलेक्ट्रॉन
टेन होते हैं।
कम इलेक्ट्रॉन टेन
में।
अवनी के पहले क्वेश्चन का आंसर ये कि जैसे ही मैं क्रोमियम पे पहुँच रहा हूँ ना, तो वहाँ electron configuration डी फोर था, तो उसको फाइव बनना आसान है due to exchange of electron from four S. और एक छोटी सी बात और करूँ, थ्री डी और फोर एस में से मुझे भी पता है एनर्जी फोर एस की कम है, थ्री डी की ज्यादा है, लेकिन इनके भी difference, delta for difference of energy है वो वेरी लेस है।
कम है।
मतलब अगर दो शेल्स के बीच में एनर्जी का डिफरेंस ज्यादा हो तो इलेक्ट्रॉन कभी भी एक्सचेंज नहीं हो सकते। दूसरी बार, if the difference of energies in between two subshells is high then we can't exchange the electrons. तीसरी बार, अगर दो सबशेल्स के बीच में एनर्जी का डिफरेंस ज्यादा हो, अगर आपके और आपके पड़ोसियों के बीच की दीवार ऊँची हो पंद्रह फीट की, तो आप कूद नहीं सकते, आपको डोर नॉक करना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी, हाँ जी भाई साहब कैसे हो, क्लियर। और अगर आपके और आपके पड़ोसियों की दीवार दो तीन फीट चार फीट की हो, तो फिर वहाँ से थोड़ी गर्दन निकालकर बात कर सकते हो, फिर आप डोर नॉक करके मिलने नहीं जाते हो, वही अंदर अंदर काम चल जाता है आपका, हाँ जी कैसे हो, ओके बढ़िया सही चल रहा है, खाना बन गया, आज कढ़ी चावल बनाए, राजमा चावल बने, ओके ओके बात खत्म, क्लियर है। तो अगर डिफरेंस कम हो तो एक्सचेंज हो सकता है, आप फिर नोक करके कोई सामान देने नहीं जाओगे, चीनी मांगने जाना है आपको पड़ोसियों के यहाँ पे, तो नोक नहीं करोगे, आप वहीं से दीवार से एक्सचेंज कर लोगे। तो if the, चौथी बार बोल रहा हूँ, if the difference in between energies of two, अगर मेरे पास एनर्जीज का डिफरेंस, अगर मेरे पास एनर्जीज का डिफरेंस दो हाफ, सॉरी दो सबशेल्स का कम हो तो इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज पॉसिबल है। अगर ये ज्यादा हो तो इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज पॉसिबल नहीं है, और हमारे पास थ्री डी फोर एस के बीच में एनर्जी का डिफरेंस कम है, that's why we can exchange the electron in chromium as well as in the copper.
Okay sir, thank you sir.
Sir.
हाँ जी बोलो बेटा। अब मुझे थोड़ा सा बचे हुए टाइम में, मेरे पास एग्जैक्ट टाइम अब बचा हुआ है तीन मिनट होता ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। मैं चाहता हूँ मैग्नेटिक मोमेंट सिखा दूं, फिर क्वेश्चन ले लूं आपके।
Yes sir.
Yes sir.
कुछ नहीं, बस पांच मिनट का काम है मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, पांच मिनट सिर्फ।
Okay sir.
ठीक है।
Okay sir.
फिर आपके पास ना वो बस ऑर्बिटल के शेप्स रह जाएंगे और एक श्रोडिंगर रह जाएगा, फिर कुछ बचेगा ही नहीं आपके पास ना, फिर आप एक विन विन सिचुएशन में आ जाओगे। लो जी, उसके बाद बोलते रहना जो आपका मन करे सब्जेक्ट से रिलेटेड। नहीं तो कोई कहे सर मेरा गाना सुनाने का मन कर रहा है, मैं ना आपको गुरदास मान का गाना सुनाऊंगा जी, है ना। एक क्लास ऐसे थे मेरे पास, वो आज अमृतमान बन गया वो बच्चा, वो गुरदास मान के गाने सुनाया करता था क्लास में। जानते हो अमृतमान को?
Yes, sir.
Yes sir.
Yes, sir.
हाँ, वो मुझे गाने सुनाया करता था गुरदास मान के इलेवन ट्वेल्थ में। हाँ जी।
मेडिकल की थी?
नॉन मेडिकल.
सर अगर वो आपसे पढ़ा होता कहीं को बैठा होता।
Non medical, non medical.
Yes sir.
Bathinda का था वो, गुनियाना का, इलेवन ट्वेल्थ।
अरे नहीं नहीं सर, ऐसा थोड़ी ना होगा।
<laughs> उसका जब मजाक
नहीं सर सच में
फिर वो सिंगर नहीं होता, सॉरी होते।
नहीं करता मैं कभी भी। उसके जब पहला गाना आया था ना, वो मेरे घर मेरे से चंडीगढ़ मिलके गया था फर्स्ट सॉन्ग पे।
सर नंबर है आपका?
है हाँ, दोनों नंबर है मेरे पास उसके।
सर हमें व्हाट्सएप कर देना।
सर आप मजाक कर रहे हैं सच बोल रहे हैं?
नहीं नहीं, I am नहीं, मैं देखो ना, एक होता है मजाक, और ना मेरी एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना तो मेरे को झूठ बोलना पसंद है ना झूठ सुनना पसंद है मेरे को।
ये तो मैंने सुना था कि वो हेलिक्स में पढ़ के गया था, ये मुझे पता था।
हेलिक्स नहीं बेटा, हेलिक्स नहीं, तुम गलत सुने हो। वो पढ़ा था कैरियर पॉइंट में दो हजार आठ नौ नौ आठ नौ वाले ईयर में। हेलिक्स की बात ही नहीं कर रहा मैं, बठिंडा कैरियर पॉइंट।
तो सच में?
आज से पंद्रह साल पहले की, बारह साल।
उन्होंने मेडिकल
नॉन मेडिकल, नॉन मेडिकल। बात करें मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज की है?
सर
नहीं नहीं, एसवीआईटी ये जो राजपुरा में नहीं है कॉलेज इंजीनियरिंग वाला, वहां पढ़ा हुआ है वो, इंजीनियरिंग की डिग्री कर रखी है उसने।
Yes,
हाँ जी शुरू करें। <laughs> तुम तो शॉक्ड हो गए यार,
Yes sir.
Yes sir.
तुम कहते structure of atom को गोली मारो, हमें वो बातें सुनाओ। <laughs> चलो जी, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज की बात कर रहा हूं, तो गाने नहीं सुनाने, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज की बात हो रही है। बच्चे सुनो, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के लिए एक सिंबल आता है मेरे पास, मैग्नेटिक मोमेंट। पहली बात क्लियर, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज मतलब ये जो मेजरमेंट होएगा, it is measured by the magnetic moment. पांच मिनट का काम है बच्चे, मैग्नेटिक मोमेंट सुनना बच्चे, मैग्नेटिक मोमेंट के थ्रू आपने मेजरमेंट करना है किसका, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज का। और ये सिंबल आपने कभी देखा हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा तो मैं इसको लैटिन सिंबल है एम यू बोलते हैं, म्यू।
Yes sir.
ठीक है जी। और इसको डिनोट करने माइक्रो तो बच्चे लेंथ के लिए मेजरमेंट होता है ना, जब वो तो ten to power minus six बोलते हैं।
माइक्रोमीटर के आगे आता है।
हाँ बोलते इसको माइक्रो ही है वैसे, लेकिन इसका सिंबल म्यू है, इसका नाम म्यू म्यू म्यू। ठीक है। नंबर टू, ये डाइपोल मोमेंट और मैग्नेटिक मोमेंट दोनों का सिंबल सेम है, म्यू। चलो जी, अगर किसी को मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेट करना हो तो एक फॉर्मूला लगाना है, root N N plus two. और ये जो एन है ना बच्चे, ये मेरे पास है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। अब तुम्हारे चारों के चारों रूल्स, आबोस का, हंड्स का, एन प्लस एल का, पाउलीज का, इन चारों पे बेस्ट कंट्रोल। उसके बाद शाम रात को 11 बजे तक आप मुझे electron configuration लिख के भेज रहे हो, उससे आपके पास अनपेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन पता चलने लग जाएंगे, उससे आप मैग्नेटिक मोमेंट निकाल पाओगे। तो मैं प्रैक्टिस गेम खेल रहा हूं, मेरे साथ रहना और बात को सुनना। नाउ सबसे पहले मैंने आयरन लिखा, ठीक है जी, आयरन लिखकर 26 लिखा, एआर लिखा, सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड है, 3d6 लिखा, 4s2 लिखा, इसके दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन पेयर्ड है।
Four S two.
अब 3d6 चारों के चारों रूल बहुत प्रैक्टिस करवाई मैंने आपको, अगर आपने आपने सीखा है तो आप विनर हो जाओगे।
One lone pair.
ये लो जी, तो how many unpaired electrons are here? Unpaired 4,
Four.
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 Two.
Unpaired electrons 4। और जैसे ही इसको mu is equal to root six six plus two, sorry चार ही थे ना, गलती की मैंने,
Four.
Four आएगा।
मैंने, मैंने गलती की है, फोर, मैंने गलती की है बच्चे, four four plus two, clear, root twenty four,
सिक्स आएगा।
Twenty four.
Two रूट
पच्चीस का रूट पांच होता है, अप्रोक्सीमेट फोर पॉइंट नाइन के आसपास इसका आंसर आ जाएगा।
Four point seven.
ये है इसका मैग्नेटिक मोमेंट, और मैग्नेटिक मोमेंट का यूनिट भी होता है। अगर अभी उसको ज्यादा इस पे मत जाना, इसको बीएम लिखते रहो बस। इसका मतलब होता है बोहर मैग्नेटोन, लेकिन अभी मत पकड़ो उस रूट को, अभी सिर्फ सीखो कि मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है आपने बस। तो मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि मुझे अगले एग्जांपल का मैग्नेटिक मोमेंट आप ही निकाल के दे रहे हो। मैंने लिखा जी chromium, what should be the magnetic moment of chromium? बस अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन गिनना, पुट करना और आंसर दे देना।
Six maybe.
Six unpaired,
Yes sir.
Six six plus two, ठीक हो गया, root forty eight, Approximate six point nine ना।
Forty eight. Six point nine.
Yes sir.
किसी बच्चे को सिक्स पे ऑब्जेक्शन हो, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करो, खुल के बात करो।
सर बता दो।
सर बता दो ये।
लो जी, बता दिया जी। How many electrons in the D which are unpaired?
Five.
Five.
Five sir.
And total in the atom 6.
Five.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Five.
These are the 6 unpaired electrons.
Okay okay Sir. Okay sir.
अच्छा जी, अब तीसरी प्रैक्टिस लो।
सर एक बार बीएम भी बता दो।
बीएम का full form Bohr magneton, Bohr B O H R, बस जैसे के एम लिख दो किलोमीटर, एम लिख दो मीटर, एस लिख दो सेकंड, केजी लिख दो किलोग्राम, जी लिख दो ग्राम, वैसे बीएम इज अ यूनिट किसकी? टाइप मैग्नेटिक मोमेंट की। तो इसलिए इस पे ज्यादा बोदर मत करो, बहुत टाइम मिलेंगे हम इसको सीखने के। फिजिक्स वाले तो तुम्हें पका देंगे सिखा सिखा के ये बोहर मैग्नेटोन मैग्नेटिज्म के अंदर बारहवीं क्लास में। तो बीएम की फुल फॉर्म लिख लो, B O H R Bohr magneton, magneton is a unit, Bohr magneton. तो ज्यादा बोदर ना करो इसका। जैसे फोर किलोमीटर वैसे फोर पॉइंट नाइन बीएम यूनिट है बच्चे,
यस सर आगे से।
ठीक है। मैंने फॉस्फोरस पंद्रह नंबर का मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है। सभी बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे तो सभी का फायदा होएगा, बाकी आपकी चॉइस है क्योंकि सिर है आपका।
Sir zero.
Zero, how the zero? Neon लिखा,
उसका नहीं पता सर ऐसे।
Three S two three P three लिख दिया। electron configuration पंद्रह नंबर का ही लिखना पड़ेगा पुत्र जी। आयुष बोलना बेटा।
सॉरी सर नियॉन नहीं देखा ना आगे।
नियोन तो जीरो ही है ना, नियोन का खुद का तो जीरो ही है। नियोन में सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हो
Sir root five है।
Sir sir two
चुके हैं।
Root fifteen.
three sir three.
चलो मैं बोलता हूं, मैं बोलता हूं
Sir पेड
Sir three unpaired.
ये one S to है, मैं बोलता हूं जी ये वन एस टू है क्योंकि तुम थोड़ा सा जल्दीबाजी कर रहे हो। ये टू पी सिक्स है, ये फिर पेयर्ड हो गए सारे के सारे। फिर थ्री एस टू है, ये फिर paired हो गए सारे के सारे।
yes
फिर ये three P three है,
three P
Three P three है।
थ्री रह गए।
थ्री अनपेयर्ड है। नो sir गलत है।
Three and
गलत है, बिल्कुल गलत है जी, हंड्रेड परसेंट गलत है। ये लो जी three P three.
Yes three unpaired.
Yes
These are the three unpaired, so mu is equals to root three
root fifteen.
Three four
three plus two
Three three plus.
root fifteen,
Root fifteen.
three
ठीक है जी। सोलह का रूट चार होता है, पंद्रह का तीन
three point nine.
Point eight.
point nine Three nine के आसपास आ जाएगा। बोलो जी।
अंडर
पॉइंट्स में ना आते हो सर तो फिर रूट में छोड़।
आस, हाँ पास में ले लिया करो ना, वो ऑप्शन पे डिपेंड करता है। हम सब्जेक्टिव क्वेश्चन कर रहे हैं तो रूट तक छोड़े आओ, और अगर ऑब्जेक्टिव है तो चार ऑप्शन में से करना पड़ेगा। अब एक रिवर्स गेम सिखा, बात समझ में आ गई ना बच्चे? रिवर्स गेम सिखाऊं? ये आंसर क्या है? 3.9। अनपेयर्ड कितने थे? 3।
Three.
Three.
Answer क्या है? 6.9। 6, 6 क्या थे? अनपेयर्ड।
Unpaired.
Unpaired.
4.9 answer है, 4 क्या है?
Four.
Unpaired.
Unpaired.
है ना बढ़िया तरीका उल्टा जाने का।
Yes, sir.
yes.
Sir बस पीछे लगा
Yes sir.
हाँ हाँ अप्रोक्सीमेट नाइन ही आता है सबके अंदर। तो मैं, मेरा कहना ये था, if you want to know the unpaired electron in the given atom और आयन, तो अगर मैग्नेटिक मोमेंट दे रखा हो, मैं अगले पेज पे जा रहा हूं, if mu is given in Bohr magnetron, अगर आपको म्यू दे रखा हो, then first digit
ओके।
Represents unpaired electron.
Clear है, first digit of the answer जो होएगी, क्लियर, किसको रिप्रेजेंट कर रही है?
Unpaired electron.
represents UPs,
Unpaired electron.
Unpaired electrons, है ना मजेदार बात।
Yes.
Yes sir.
Okay, तो अगर किसी को, हाँ जी,
सर सर हम इसे अपने सब्जेक्टिव एग्जाम में भी यूज कर सकते हैं?
सब जगह, सब जगह, सब जगह, यही तो खासियत है। अगर आप कोचिंग कर रहे हो तो आपको सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों की तैयारी मिल रही है। वो अलग बात है कि कोरोना की वजह से सब्जेक्टिव हो नहीं पा रहा बारहवीं का, लेकिन तुम्हें तैयारी करके रखनी है, तुम्हें ये चांसेस नहीं मिलेंगे। उल्टा ना ही मिले, पेपर होने को मिल जाए, तुम्हारी किस्मत अच्छी है। इसका मतलब बिना पेपर के जाना बहुत गलत रहता है। एक्चुअल हो ही नहीं पाता बच्चे के साथ वो कर क्या रहे हैं, वो तो मजबूरी अब नहीं ले रहे, नहीं ले रहे, नहीं तो बिना पेपर के आगे जाना वो समझ नहीं बनती उतनी। कोई कितना ही बढ़िया तैयारी करके बैठा हो, एक बार पेपर फेस कर लेता है ना तो कॉन्फिडेंस बिल्ट हो जाता है उसके अंदर। हाँ भाई, अगले 12 मिनट ध्यान से सुनो। अब मुझे electron configuration of
Sir sorry for the interruption but मेरी मीटिंग लीव हो गई थी अपने आप, मेरे को बता दो भी आपने क्या करवाया है।
कहाँ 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 लीव हुई थी, बस कुछ नहीं बताया।
सर हम थर्ड एग्जाम्पल कर रहे थे तब।
उसके बाद एक लाइन बताइए बच्चे को कि अगर मेरे को कोई मैग्नेटिक मोमेंट दे दे, अगर मुझे कोई मैग्नेटिक मोमेंट दे दे तो पहले वाली डिजिट मुझे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रही होती है। जैसे 4.9 मेरा आंसर आ गया तो अगला वाला जो 4 है वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है। 6.9 मेरा आंसर आ गया तो 6 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और मेरे पास आंसर 3.9 आ गया तो 3 मेरे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है। इश्मित वापस बाहर तो नहीं हो गई?
नहीं नहीं सर, यही हूँ।
ठीक है, फिर मैंने इसको एक सिंपल रूल में चेंज कर दिया जो बुक्स में नहीं मिलता है, ये नोट्स में लिखा, लिखा मिलेगा आपको। If mu is given in BM then first digit of the answer represents the unpaired electrons. अच्छा ये बताओ, सोडियम का electron configuration यही है क्या? नियॉन थ्री एस वन ग्यारह नंबर पे आता है।
Yes.
Yes sir.
Exact 11 minutes है मेरे पास, थोड़ा सा पार्टिसिपेट कर लो जिससे हमारी नेक्स्ट क्लास पे डिपेंडेंसी कम हो जाए।
Yes sir.
सोडियम का configuration नियॉन थ्री एस वन है। If you want to make Na plus then what should be removed?
One electron.
One electron.
One electron.
हटा दें जी इसको।
Yes.
Yes, yes, sir.
Configuration क्या बन गया? सोडियम नियॉन वाला।
नियॉन।
नियॉन।
चलो जी, अब मुझे मैग्नीशियम का electron configuration लिखा मिला 3s2। अगर मुझे इसको मैग्नीशियम 1 में कन्वर्ट करना है, what should be the configuration? 1s2,
Neon Neon
3s1.
Neon
two
3s1, ठीक है। If you want to convert to Mg plus 2,
Neon One S two, two S two, two P six.
Neon.
हाँ भाई, बात क्लियर हुई। अब मैं बच्चों के नाम ले लेके बात करूंगा, अभी ध्यान से सुन लेना। मैं अपनी बही खाता खोल लेता हूं।
सर।
एक सेकंड बच्चे, बोलते जाओ बोलते जाओ फटाफट।
सर मैग्नीशियम पॉजिटिव में आपने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया है ना?
बिल्कुल किया जी।
ठीक
तो थ्री एस टू से एक इलेक्ट्रॉन हमने हटाया या हमने दो इलेक्ट्रॉन हटाए, और इसीलिए पहला अटैक किस पे होता है? रिमूवल। ये भी रूल बना लो, removal of electron takes place from maximum principal quantum number. Electron का रिमूवल हमेशा मैक्सिमम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से ही करवाओगे। मैक्सिमम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर तो पता है आपको क्या होता है?
एन।
हाँ, ये वन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ये टू प्रिंसिपल क्वांटम नंबर और ये थ्री प्रिंसिपल क्वांटम नंबर।
N,
Sir
अभिनव को बोलना है पहले।
सर अगर हम स्कैंडियम प्लस थ्री का तो
अभी आ रहा हूं, अभी आ रहा हूं, अभी आ रहा हूं मैं, कुछ नहीं छोड़ने वाला बच्चे। स्कैंडियम का कॉन्फ़िगरेशन मैंने यहां लिखना है, ठीक है। ये मैंने लिखा जी। इसके बाद एक बच्चे का और डाउट था, वो लूंगा अभी। ए आर लिखा, अब अभी अभी रुको। Three D five four S two यहां वन कर दिया, ठीक है। Which one is outermost shell?
Sir three D.
Which one is outermost shell?
Three D one.
Three D one.
Three D one.
Three D.
Outermost <laughs> three D one कैसे हो जाएगा
Sir four S two.
Four S.
Four S two.
Four S one.
One two three four, which one is outermost shell?
Four S
S two.
अच्छा गोली मारो, गोली मारो, गोली मारो। Removal of electron takes place from the maximum principal. What is the maximum principal quantum number?
Four.
Two.
Four.
Three three three.
Four S two.
Maximum principal quantum number three और फोर?
Four.
Four.
Three और फोर, थ्री और फोर?
Four.
Four sir.
Four.
Four ना?
Yes, sir.
Yes sir.
हाँ तो ठीक है, फिर एक सिंपल सा जवाब आ गया। माइनस इलेक्ट्रॉन निकाला, स्कैंडियम प्लस वन बनाया, तो कॉन्फ़िगरेशन ए आर बन गया, थ्री डी टिका हुआ है, फोर एस
Four S one.
अगर आप दो इलेक्ट्रॉन निकालने में इंटरेस्टेड हो तो और अच्छी बात है।
बस थ्री डी तक रह जाएगा।
थ्री डी तक रह जाएगा।
Three D one तक।
If you want to remove three electrons,
Argon.
Argon.
Argon sir.
आर्गन तो
वो ज़ीरो ज़ीरो सिर्फ़ सिंबॉलिकली लिख देंगे, पहले हुआ करते थे कभी, वहाँ से हटे। और मेरी इस लाइन में बड़ा दम है, removal of electron takes place from the maximum principal quantum number. जैसे जैसे नीचे जाओगे हटाते चले जाना। अब मैं कुछ बच्चों से बात करने वाला था। अनीश मित्तल,
Yes sir.
Iron है मेरे पास, गुरलीन का नंबर इसके बाद लगाएँगे, बस इसके बाद पुत्र जी।
डाउट था सर।
ये मेरे पास ए आर लिख दिया, ये मैंने थ्री डी सिक्स लिख दिया, ये फोर एस टू लिख दिया, ठीक है। मुझे सबसे पहले एक इलेक्ट्रॉन रिमूव करके आयरन का प्लस वन बनाना है। अनीश जल्दी से कॉन्फ़िगरेशन बता दो।
Argon
Done,
three D six four S one.
done, Done. Gurleen दो इलेक्ट्रॉन निकालने बेटा,
Three D six argon three D six.
और साथ साथ में अपना डाउट भी क्लियर कर लो।
सर इसका मतलब कि इलेक्ट्रॉन जाता पहले फोर एस वन मतलब वो वाले में और निकलता थ्री से है।
हाँ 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 हाँ, यस यस यस, क्योंकि entry N plus L rule से होएगी, उसके बाद उसकी अरेंजमेंट। तभी तो मैंने बोला था उसको कि जो हमारा लिखने का तरीका है वो शेल के अकॉर्डिंगली होएगा, तो इलेक्ट्रॉन रिमूवल हमारे लिए आसान हो जाएगा। फोर कुछ भी हो, क्लियर। तभी तो कहा था आपसे इसके थ्री डी का और फोर एस के बीच का एनर्जी डिफरेंस इतना कम है, इतना कम है कि इनके इलेक्ट्रॉन क्रोमियम और कॉपर के अंदर इंडिविजुअली इंटरकन्वर्टेबल चेंज हो सकते हैं, एक्सचेंज हो सकते हैं। तो आपकी बात का आंसर है यस, एंट्री फोर एस में पहले हो रही है, थ्री डी में बाद में हो रही है। फोर एस न्यूक्लियस से कुछ भी हो स्लाइटली दूर है, इसलिए removal of electron outer most, मतलब जो न्यूक्लियस से दूर है वहीं से होएगा। उस पर न्यूक्लियस की पकड़, उस पर न्यूक्लियस की जो कमांड है वो कमजोर है कंपेरेटिवली।
कम है।
Sir but four S nucleus के ज्यादा पास नहीं होता?
नहीं नहीं, हम शेल की बात कर रहे हैं ना, शेल तो फोर ही है ना, शेल तो फोर ही है ना बच्चे।
ओके सर।
तो इसीलिए आपको कहा गया है मैक्सिमम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से ही हम इलेक्ट्रॉन का रिमूवल। अंशिता का क्वेश्चन इसके बाद लेंगे जी, एक क्वेश्चन और पूछ लूँ बस मैं।
क्वेश्चन नहीं आंसर बताना है।
किसका?
इसका थ्री इलेक्ट्रॉन एफ थ्री पॉजिटिव बन जाएगा।
चलो बता दो, मैं ये किसी का नाम ही लेने वाला था। हम्म,
Argon three D five four S zero.
फिर इनके तुम मैग्नेटिक मोमेंट तो निकाल लोगे ना?
Yes sir.
दिव्यम चार इलेक्ट्रॉन निकालने बेटा, दिव्यम
हाँ जी sir, argon three D three D four sir.
बोलना, ठीक है। गोयमा से आज तक क-, कम बात हुई है, गोयमा बोलना बेटा,
यस सर। सर आ जाएगा argon three three D three four S zero.
बोल, ठीक है जी।
सर फोर और फाइव इलेक्ट्रॉन्स रिमूव हो सकते हैं?
बच्चे छह छह होते हैं, ये बनता है iron F E O four minus two बनता है।
ओके।
डी ब्लॉक वालों में तो बड़ा खतरनाक, अ, काम चलता है। ओ, ओसमियम नाम से ना, ओ एस ओसमियम, आठ इलेक्ट्रॉन जाते हैं उसके।
अभिनव क्वेश्चन क्या है बोलना बेटा?
सर वो आंसर बता
इसका बताओ। ये मेरे पास ए आर है, मैं चाहता था जो बच्चे बिल्कुल नहीं बोलते ना उनसे बात की जाए।
सर ए आर थ्री
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, ये एक्सेप्शनल वाला था। माइनस एक इलेक्ट्रॉन, माइनस माइनस तीन इलेक्ट्रॉन, माइनस चार इलेक्ट्रॉन, माइनस पांच इलेक्ट्रॉन, ठीक है। इसके बाद फिर ऐड करना भी सिखा देंगे। दमनजोत है क्लास के अंदर?
Yes sir.
बोलना बेटा। क्रोमियम से एक इलेक्ट्रॉन निकाला।
A R
हाँ।
three D four four S one.
hmm. नहीं, इसका मतलब तुम नहीं समझी हो। मैंने कहा था Electron का रिमूवल हमारे पास आउटर मोस्ट शेल से होएगा।
Three D five four S zero.
Four S is the outer most shell. गोली मारो, जब भी तुम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर लेकर चलोगी तो one S two, two S two, P six, three S two, three P six, three D five, four S one. तो अगला चैप्टर सीखना मुश्किल हो जाएगा, मैं बार बार कह रहा हूं आपसे। ध्यान मत हटाओ यार, ध्यान मत हटाओ। इतनी सुपर स्लो स्पीड से कौन चलता है जितनी स्पीड स्लो मैं चल रहा हूं। मैंने आपसे क्या कहा, और दस दस एग्जाम्पल जोड़ रहा हूं हर एक के साथ, आप ध्यान क्यों हटा रहे हो अपना? One one two three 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 four, maximum principal quantum number कौन सी है?
Four.
Four. बस हटा दो इलेक्ट्रॉन वहां से। दमन से दूसरा क्वेश्चन, दो इलेक्ट्रॉन निकालने हैं दमन।
A R
हाँ।
three D five
हाँ, इसको टारगेट पर लेकर चलो।
Four S zero.
Zero.
वो तो ऊपर जैसा सेम ही हो गया, फिर क्रोमियम प्लस वन और क्रोमियम प्लस टू में क्या?
D Power
Three.
Three D four.
Power
Three D four.
Three D four.
Three D four.
ये ठीक है?
Yes.
Yes.
Yes sir.
Next दिया से क्वेश्चन है, दिया क्लास में अगर है तो। मैंने कोई बारी वाला बच्चा तो नहीं जोड़ रखा है ये कोई? ये लो जी, दिया बात नहीं कर रही तो मैं दिया को हटा देता हूँ यहाँ से।
पिन कर लिया था।
बढ़िया हो गया बच्चे, जो जा रहा है उसको जाने दो, श्रद्धांजलि दे दिया करो बस, क्लियर ना? तो आए welcome है, जाए तो हाथ जोड़ दो, भीड़ कम हो गई, बढ़िया हुआ, तुम्हारे लिए पॉसिबिलिटी बढ़ गई क्वेश्चन पूछने की। क्लियर? जाने वाले को रोक नहीं पाया, आने वाले को मना नहीं कर पाया कोई, ठीक है? टेंशन ना लो, अपने फोकस करो अपनी पढ़ाई पे। यशिका?
तो इसका आंसर मैं दूं?
अ, यशिका, Yashika, Yashika.
sir. Sir A R Three D three.
hmm.
Four S zero.
चलो जी, तो अब सहज अगला बोलना।
सर मैं बता
A R three D two four S zero.
चलो हाँ जी शांची,
तो नेक्स्ट मैं बता argon three D one four S zero.
अब समझ गए सारे बच्चे काम कैसे हो रहा है ये?
Yes sir. Yes
Yes sir.
ठीक है जी, चलो इसके बाद मैं और बच्चों
Sir.
Sir.
के साथ पार्टिसिपेट करता हूँ। मेरी क्लास में एक मिनट है सिर्फ अपना। और लो जी, अब मैं एनायंस बना रहा हूँ, ठीक है। मैंने एन का कॉन्फ़िगरेशन लिखा वन एस टू, अगले चैप्टर में बड़ा यूजफुल होएगा ये। अब आपको पता है इसमें इलेक्ट्रॉन जोड़ने में ना बहुत ताकत लगेगी। आपको पता है क्यों ताकत लगेगी? क्योंकि ये हाफ फील्ड है।
हाफ फिल्ड स्टेबल है।
क्लियर? हाँ जी, स्टेबल है ये, ठीक है। तो अब मैंने एन माइनस वन बनाया क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऐड किया। तो अब बच्चों में मेरे साथ तनवीर बात करेगा, तनवीर से बात नहीं हुई। तनवीर, आस्था इसके बाद
Yes sir.
Tanveer बोलना बेटा,
Sir one S sir one S two two S two two P four.
add करना है तो हाँ हाँ बोलो। One S two, Very good.
Sir two sir two P three sir three S one.
ना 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 बच्चे, इसमें कमी है ना अभी तक।
Two P four.
Tanveer सही बोला था पहले बेटा, क्योंकि पी- पहली बार टेंशन मत लो यार, पी में मैक्सिमम छह आ सकते हैं और तुमने एक Electron add करके फोर कर दिया।
Yes sir yes sir ठीक है सर। Yes sir.
अगला आस्था का टर्न थी।
Sir one S two two S two two P five.
Very good. और इसके अलावा चार हाथ और खड़े हुए हैं, अपनी तरफ से कोई भी बोल दो।
Sir one S two,
One S two
Two
S two, two P four.
two S two two P four two P six.
two P three six.
ठीक है भाई, तो एनायन ऐसे बनाने, कैटायन पीछे मैंने आपको तरीका बता ही दिया था। क्लियर है? अब आपके सिर्फ दो छोटे छोटे पॉइंट बचे हुए हैं, एक श्रोडिंजर के बारे में बात करना और एक हल्का सा डिस्कशन करना श्रोडिंजर खत्म होने के बाद साई और, और आर के ग्राफ कैसे बनाने हैं। हाईएस्ट हाफ एन आवर लगेगा। कल मोस्ट प्रोबेबली हमारा डाउट सेशन रहेगा। एक तो सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके सब्जेक्टिव बुक से खत्म कर लेना, सब्जेक्टिव बुक के सारे क्वेश्चन खत्म कर लेना, और वैसे कंटिन्यू कर ही रखा होगा आप लोगों ने। क्लियर? मेरी क्लास ओवर होकर भी आ, ए, बोलना बोलना
Sir sir subjective या ऑब्जेक्टिव?
बच्चे, सब्जेक्टिव में कोशिश करो कि उसके जितने भी सब्जेक्टिव है, जैसे एग्जांपल 34, एग्जांपल 35, एग्जांपल 33, क्लियर, उससे काफी कुछ सीखने को मिलता है, टाइम लगे तो क्लियर, नहीं तो ऑब्जेक्टिव बुक तो हमने करनी करनी है। तो पहले हम आरपीएस टच करेंगे, ठीक है, फिर हम असाइनमेंट टच करेंगे जितना पॉसिबल हो पाया, क्लियर, फिर हम टच करेंगे किसको, बुक को, अब ठीक है।
Booklet.
और अगर आप सब्जेक्टिव बुक के क्वेश्चन कर पा रहे हो 35, 36, 32, तो बहुत अच्छी बात है, हम उसके बारे में डिस्कशन कर लेंगे। और अब पहले के कंपैरिजन में कल आपकी स्पीड भी अच्छी खासी होगी। तीन बच्चों के हाथ खड़े, जल्दी से बता दो क्यों खड़े।
सर एनसीईआरटी पढ़नी है।
नहीं नहीं बच्चे, ना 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 ना, वो कभी मौका लगेगा बाद में देखेंगे, अभी नहीं, सब कुछ तुम्हारी बुक के अंदर है।
एनसीईआरटी केमिस्ट्री।
और बोलो दूसरा कोई और कुछ डाउट? बायो में टीचर से बात करके एनसीईआरटी पढ़ते रहो, उनके साथ बात करके ना, बायो वाले टीचर बोलते हैं तो।
Sir slide show कर दो।
ओके।
पहले नंबर से शुरू करूँ क्या slide? First number,
Yes.
second number, third, fourth, fifth,
Yes.
six number.
Sir एक छोटा सा डाउट था।
हाँ बोलना बेटा।
सर अगर ये जो स्टेबिलिटी वाला कॉन्सेप्ट जो हमने आज सारा करा ये तो समझ आ गया कि ये इसीलिए हम लगाते हैं क्योंकि हमें दिखा था इसमें, बट अगर ये सच्ची में ट्रू होता तो फिर तो हमें पी वाले में नहीं दिखता क्योंकि थ्री एस और थ्री पी में भी तो एनर्जी का डिफरेंस कम।
हम्म हम्म। ना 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 ना, थ्री एस और थ्री पी के एनर्जी का डिफरेंस ज्यादा है। एक्चुअल में ना इसके पीछे भी पूरा लॉजिक और काम करेगा। जैसे जैसे आप मेरे साथ में आगे बढ़ोगे ना पीरियोडिक टेबल में, तो आपको पता चलेगा एक कॉन्सेप्ट आएगा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। तो वो धीरे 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 जब हम पढ़ना शुरू करते हैं ना, और ज्यादा और ज्यादा सब्जेक्ट एक्सप्लोर होता चला जाएगा। आप थ्री एस थ्री पी के बीच का एनर्जी डिफरेंस और थ्री डी फोर एस के बीच का एनर्जी डिफरेंस को ये नहीं कह सकते कि कम थ्री एस थ्री पी में, थ्री डी फोर एस का एनर्जी डिफरेंस बहुत कम है कंपेरेटिवली, तो इसीलिए वहाँ एक्सचेंज पॉसिबल है।
Okay okay sir, thank you sir.
Okay.